इस सम्वाद को मैं चाहता हूँ कि देश के लिए कोई दिशा बनाने वाला दिशा इस्थापित करने वाला बन जाए इस द्रश्टी से मैं कुछ तथ्या आपके बीच रफना चाहता हूँ हमारे भारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में एक बार अंग्रेजों ने बहुत गंभीर और खराब टिकपणी की थी सन 1931 में महात्मा गांधी गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे और अंग्रेजों की सरकार के साथ उनका वारता लाप चल रहा था अंग्रेजों की तरफ से जो गांधी जी से समबाद करने वाली टीम थी या उनका जो समू था उस समू के जो बहुत प्रमुख लोगों में से एक उन्होंने गांदी जी को एक बहुत खराब बात कही उन्होंने ये कहा कि अगर अंग्रेज भारत नहीं आते तो भारत की सिक्षा व्यवस्था तो कभी भी बन नहीं पाती गांदी जी ने इसका विरोध किया और उन्होंने कहा कि अगर अंग्रेज नहीं आते तो भारत की सिक्षा व्यवस्था ज़्यादा अच्छी होती क्योंकि अंग्रेजों के आने के पहले की भारत की सिक्षा व्यवस्था बहुत ही उत्तम थी ये गांदी जी ने कहा तो अंग्रेज अधिकारियों ने गांदी जी से कहा कि आप ऐसा किस आधार पर कहते हैं तो गांदी जी ने कहा कि मेरे देश को मैंने बहुत नस्दीक से देखा है गाउं गाउं में मैंने प्रवास किया है वहाँ जो कुछ भी सिक्षा व्यवस्था के पुराने खंडहर दिखाई दे रहे हैं उनके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि भूत काल में हमारी सिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी थी और बहुत मजबूत थी उसी समय गांदी जी के साथ उन अंग्रेज अधिकारियों का विवाद हो गया और गांदी जी की गोल में जयात्रा समाप्त होने के बाद अंग्रेज अधिकारियों ने अपनी तरफ से एक वक्तव विजारी किया जो लंदन के सभी प्रमुख समाचार पत्रों में छपा और उसमें ये कहा गया कि गांदी जी को अपने देश की सिक्षा व्यवस्था के बारे में गर्व है लेकिन उनके पास इस बात का कोई आधार और सबूत नहीं है कि भारत की सिक्षा व्यवस्था अंग्रेजों के आने के पहले कैसी थी ये गांदी जी के पास कोई प्रमान नहीं है लिहाजा हम मानेंगे नहीं कि गांदी जी की बात सही है और इस तरह से उस पर एक बहस चल पड़ी भारत लोटने के बाद महात्मा गांदी ने उस बहस को बंद नहीं किया और लगातार उसको जिन्दा रखा गांदी जी के जो बहुत नजदी की लोगों में से काम करने वाले एक व्यादी जो इस समय भी जीवित हैं और जो भारत के बहुत प्रमुक इतिहासकारों में माने जाते हैं उनका नाम है प्रोफेसर धरमपाल जब भारत आज़ाद हो गया 15 अगस्त 1947 को तो प्रोफेसर धरमपाल जो गांदी जी के साथ भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हुए थे उन्होंने गांदी जी को पूछा कि अच्छा अब मेरा काम क्या है आज़ादी आ गई, सरकार बन गई, अब बताइए मेरा काम क्या है तो गांदी जी ने कहा कि देखो मैं 1931 में गोलमेच सम्मिलन में लंदन गया था उस समय अंग्रेज अधिकारियों ने मुझे ये कहा था कि भारत में अंग्रेज अगर नहीं आते तो भारत की सिक्षा व्यवस्था तो कुछ भी नहीं होती मुझे ये बात सही नहीं लगती लेकिन मेरे पास इसको साबित करने के लिए कोई प्रमान नहीं है मैं तुम से उम्मीद रखता हूँ कि तुम भारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में जितने भी संभव हो प्रमान इकठे करो, दस्तावेज इकठे करो, तथ इकठे करो और उसके आधार पर ये सत्य साबित करो कि अंग्रेजों से आने के पहले की भारत की सिक्षा व्यवस्था कैसी थी दरमपाल जी ने गांधी जी के इस वाक्य को या गांधी जी के इस कथन को अपने जीवन का उद्देश बना लिया और वो भारत छोड़कर लंदन चले गए लंदन के बाद दुनिया के कई देशों में घूमते रहे फ्रांस में रहे जर्मनी में रहे यूरोप के देशों में 40 साल उन्होंने अध्यन और अध्यापन किया बहुत समय तक वो पढ़ाते रहे जीविका चलाने के लिए कुछ पैसा बनाने के लिए लेकिन मूल उद्देश ये था कि भारती सिक्षा व्यवस्था कैसी थी अंग्रेजों के आने के पहले उसके प्रमान एकत्रित करना दस्तावेज एकत्रित करना और उनके आधार पर कोई अधिकार पूर्वक बात कहना शुरी धरमपाल जी के 40 साल के अथक प्रयासों से कुछ हजार दस्तावेज मिले जो अलग-अलग स्थानों से उन्होंने लिए उनका एक साथ जब बैठ कर विशलेशन किया तो पता चला कि अंग्रेजों के आने के पहले की सिक्षा व्यवस्था बहुत ही अच्छी थे अभी थोड़े दिन पहले हमारे देश में एक घटना घटित हुई वो इस से बहुत जुड़ी हुई है जो मैं कहने जा रहा हूँ हमारे देश के जो वरतमान प्रधान मंत्री हैं डॉक्टर मनमोहन सिंग ये थोड़े दिन पहले आक्सफोर्ड विश्वविद्याले में गए थे और इनको आक्सफोर्ड विश्वविद्याले ने मानद डॉक्टरेट की उपादी दी थी जिस दिन ये समारो आयोजित हुआ था उस दिन मैंने उसका लाइव टेली कास्ट देखा था सीधा प्रसारन और उस सीधे प्रसारन में लगबग मैं दो ढ़ाई घंटे बैठा रहा टीवी के सामने देखता रहा कि क्या क्या हो रहा है उस कारिकरम में 40 मिनिट का तो व्याक्यान हुआ डॉक्टर मनमोहन सिंग का और उसके अलावा कुछ दूसरी औप्चारिक ताएं हुई मनमोहन सिंग जी ने जो व्याक्यान दिया इस आक्सफोर्ड विश्व विद्याले के पद्वी ग्रहड समारोह में वो बहुत ही तकलीफ देने वाला था और किसी भी स्वाविमानी भारती नागरिक को नीचा दिखाने वाला था उन्होंने अपने व्याक्यान की शुरुआत ही यहां से की कि हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं जो उन्होंने भारत में आकर अपनी सरकार बनाई हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं जो उन्होंने भारत में आकर सिक्षा व्यवस्था दी हम अंग्रेजों के बहुत आभरी हैं जो उन्होंने भारत में आकर नियाए व्यवस्था इस्थापित की हम अंग्रेजों के बहुत आभरी हैं कि उन्होंने भारती और लोगों को विग्यान सिखाया हम अंग्रेजों के बहुत आभरी हैं कि उन्होंने भारतिय नागरिकों को विज्ञान और तक्नीकी का अंतर समझाया हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं कि उन्होंने अंग्रेजी भाशा हमें बताई और ऐसा ही वो 40 मिनट बोलते रहे अगले दिन क्या हुआ लंदन के सभी समाचार पत्रों में हमारे भारत के प्रधान मंतरी डॉक्टर मनमोहन सिंग का ये वक्तव छपा और इस वक्तव के साथ सभी समाचार पत्रों में समपादिकीय टिपणी भी छपी और ज्यादातर समाचार पत्रों के समपादिकीय में ये लिखा गया कि हमारे देश के एक पूर्व प्रधान मंतरी विंस्टन चर्चिल ने सन 1945 में भारत के बारे में ये कह दिया था कि ये देश आजाद होने लायक देश नहीं है और भारत के प्रधान मंतरी डॉक्टर बन्मोहन सिंग ने कल लंदन में व्याक्यान देकर ये सिद्ध कर दिया कि भारत आजादी के इतने साल के बाद भी अभी मानसिक रूप से गुलाम है जिस देश का प्रधान मंतरी अभी भी अंग्रेजों के गुरगान करता हो उस देश की प्रजा की मानसिक गुलामी की इस्थिती क्या होगी इसका अंदाजा हम लगा सकते हैं वगरा वगरा खूब लंबी संपाद की टिपणी उस पे की गई मेरे कुछ दोस्तों ने वो संपाद की टिपणिया अलग-लग अखवारों से काट कर भेज दिया उसके बाद मैंने डॉक्टर मनमहन सिंग के लिए एक पत्र लिखा जो लगबग 2500 पेज का है वो पत्र नहीं एक किताव हो गई और मैंने उनसे कहा कि हमें बड़ी शर्म आती है कि आप भारत के प्रधान मंत्री हैं जो भारत के बारे में कुछ भी नहीं जानते हमें शर्म आती है कि आप भारत के ऐसे प्रधान मंत्री हैं जिन्होंने भारती अताका कुछ समझने की भी जीवन में कोशिश नहीं की है भारत अंग्रेजों के पहले कैसा था भारत की सिक्षा अंग्रेजों के पहले कैसी थी बारत की तकनीकी और विग्यान अंग्रेजों के पहले कैसा था हमारा भारत अंग्रेजों के पहले उद्द्योग और व्यापार में किस इस्थान पर दुनिया में टिका हुआ था ये सब बातें अगर आप दस्तावेजों के आधार पर जरा समझें और जानें तो बहुत अच्छा होगा आप अगली बार ऐसा गुलामी का वक्तव देने से बचेंगे आपको सुनकर हरानी होगी कि मैंने ये जो पत्र लिखा ये पत्र मनमहन सिंग के कारियाले में पहुँचा और एक लाइन का उत्तर आया कि आपका पत्र मिला और हम उसको कारिवाही के लिए भेज रहे अब कहां भेज रहे कारिवाही के लिए मैंने तो लिखा था हमारे देश के प्रधान मंत्री को और उसमें पत्र तो एक ही पन्ने का था बागी 249 पन्ने के तो दस्तावेज जो ये सिद्ध करने के लिए मैंने उनके पास भेजे कि आप पहले इन दस्तावेजों को पढ़ें और देखें कि अंग्रेजों के आने के पहले का भारत कैसा था सिक्षा व्यवस्था के इस्तर पर तक्नीक और विज्ञान के इस्तर पर उद्योग और व्यापार के इस्तर पर हर इस्तर पर चिकित्सा व्यवस्था के इस्तर पर जहां तक भी संभव हो मैंने उसमें जानकरी दी उसमें से एक हिस्से की छोटी जानकरी मैं आपसे भी शेयर करना चाहता हूँ कि भारत की सिक्षा व्यवस्था कैसी थी जो लगबग 40 साल यहां रहा उसका नाम था विलियम एडम विलियम एडम बहुत उच्छिस तरका अधिकारी था अंग्रेजों की जो संसत का एक हिस्सा है House of Lords उसमें बहुत दिनों तक वो संसत था और भारत में उसको बहुत उच्छिस तरका अधिकारी बना कर भेजा गया थ उसकी हैसियत इतनी बड़ी थी कि वो भारत में आकर अगर गवर्नर को या वाइसराय को कोई सुझाओ दे दे तो वाइसराय उसको कानून बनाने के लिए मजबूर होता था विलियम एडम इस सिस्तर का अधिकारी था उस विलियम एडम के नीचे काम करने वाले कुछ अधि होंगे क्योंकि यह मैकॉले का बॉस था मैकॉले भारत में सिक्षा विवस्था के बारे में जितना भी अभ्यास करता था वो अपने इमीडियेट बॉस विलियम एडम को भेशता था तो विलियम एडम ने भारत की सिक्षा विवस्था पर एक रिपोर्ट तैयार की और वो लगबग 1700 कुछ पन्ने की है 1780 पन्ने हैं उस रिपोर्ट में वो रिपोर्ट संसद में पेश की गई संसद माने अंग्रेजों की संसद में House of Commons में पेश की गई और इस रिपोर्ट के आधार पर अंग्रेजों को पता चला कि भारत की सिक्षा व्यवस्था कैसी है विलियम एडम की रिपोर्ट मेंसे कुछ तथ्य में आपको देता हूँ जो इस समय अंग्रेजी संसत के रिकॉर्ड्स पर है आप जानते हैं कि हाउस अफ कॉमन्स और हाउस अफ लॉर्ड्स में जो भी बहस होती है वो सभी रिकॉर्ड में रहती है और जो रिकॉर्ड में आ जाती है वो उनका डॉकुमेंट्स बन जाती है दस्तावेज बन जाती है और फिर ब्रिटिश पार्लेमेंट की एक प्रेस है जिसको हंसाड कहते है वो जरूरत पढ़ने पर समय समय पर ये डॉकुमेंट्स को प्रकाश्चित करती रहती है तो भारत की सिक्षा व्यवस्था पर विलियम एडम की रिपोर्ट जिसमें जगे जगे पर मैकॉले की दी गई टिपपनी मैं पहले मैकॉले की एक छोटी सी लाइन आपको सुना देता हूँ मैकॉले और मिलियम एडम भारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में अंग्रेजों की संसद में जब बात कर रहे हैं तो घंटों घंटों उन्होंने बात की है। एक दिन रॉबर्ट क्लाइफ सॉरी ये टीवी में कॉले दो फरवरी सन 1835 को ब्रिटिश पारलेमेंट के हाउस आफ कॉमेंस में खड़ा होके भाशन दे रहा है और कह रहा है कि मैंन भारत का उत्तर दक्षिन पूरब पश्चिम पूरा इलाका घूम लिया है। ऐसा कोई छेत्र नहीं है जो मैंने भारत का नहीं देखा है। और मैंने भारत का बाहरी छेत्र भी देखा है आंतरिक छेत्र भी देखा है। देखने के बाद मैं जो कह रहा हूँ आप उस पर व पूरब पश्चिम में घूम लेने के बाद, उसने अंग्रेजी का एक मुहावरा इस्तेमाल किया है, I had traveled length and breath, length and breath माने सब भारत मैंने देख लिया, मैंने पूरा भारत देख लिया और उसके बाद मैं ये कहता हूँ कि बारत देश में आज तक कहीं भी भिकारी देखने को नहीं मिला, कोई बेरोजगार आदमी देखने को नहीं मिला, गाओं के किसी कोने में किसी इस्थान पर बैठा हुआ कोई ऐसा व्यक्ति न मिला जो किसी पर पराश्रित हो, आज तक मैंने किसी ऐसे व्यक्ति को भारत में नहीं पाया, जो अपना जीवन चलाने के लिए दूसरों के आगे हाथ फैलाता हो, और यह ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, 1835 में वो बोल रहा है, आज से लगबग आप कल्पना करें, तो 170 साल पहले बोल रहा है, तो 170 साल पहले इस देश में कोई भिकारी नहीं था, जरा ध्यान से सुनिया इस बात, कोई भिकारी नहीं, कोई बेरोजगार नहीं, फिर वो कहता है, विलियम, वो सारी, टीबी में कॉले, कि मैंने दुनिया के बहुत शहर देखे हैं, पैरिस देखा है, बरलिन देखा है, हेंबर्ग देखा है, मॉस्को देखा है, फ्रेंक्फर्ट देखा है शिकागो देखा है नुई यॉर्क देखा है लंदन तो अपना है ही बारबार देखा है लेकिन इन सभी शहरों की कुल संपत्ती भारत के एक शहर से भी बहुत कम है तो उसको पूछा गया प्रश्ण कि वोताओ वो कौन सा शहर है तो कहता है भारत का एक शहर सूरत और यूरोप के सारे शहर एक बाजू में तो भी सूरत इन सभी पे भारी पड़ता है इतनी संपत्ती इतना धन मैंने उस शहर में देखा है और वो कहता है कि इतना धन और संपत्ती जिस समाच के पास हो उस समाच को गुलाम बनाना एक दम मुश्किल है वो ये कहता है मैं ये तो नहीं कहता कि असंभव है लेकिन मुश्किल बहुत है फिर वो कहता है कि मैं एक सुझाओ देना चाहता हूँ ब्रिटिश गवर्मेंट को सरकार को कि अगर भारत को गुलाम बनाना हो तो इनका बैवव, इनका धन, इनकी संपत्ती को खतम करो तो फिर ब्रिटिश पार्लेमेंट के सांसद उसको पूछ रहे हैं कि भारत का धन, भारत का बैवव और भारत की संपत्ती को खतम करने के लिए तुमारे पास क्या योजना है तो कहता है भारत की सिक्षा व्यवस्था को खतम करो वो कहता है कि भारत में जितना भी धन है संपत्ति है बैववय ये भारत की सिक्षा व्यवस्था के कारण है तो कोई सांसत पूछ लेता है कि अच्छा बताओ भारत की सिक्षा व्यवस्था कैसी है तो वो कहता है कि भारत की सिक्षा व्यवस्था में सबसे पहला सत्य जे है कि यहाँ निरक्षरता नहीं है। माने, लिट्रेसी कम्प्लीट है। तो उसको पूछा गया, क्या संपूर भारत में एक जैसा है। तो कहता है दक्षिन भारत में लिट्रेसी 100% है, दक्षिन भारत का माने करनाटक, आनिर प्रदेश, तमिलनाडू, केरन, तो कहता है दक्षिन में 100% है, पश्चिम भारत में 98% है, 98% है, उत्तर भारत में लगबग 82% के आसपास है, मद्धि भारत और बचे हुए भारत में लगभग भारत साक्षर है उसी समय एक दूसरा सांसत खड़ाओ के पूछता है कि अच्छा आप यह बता सकते हैं कि इंग्लेंड की स्थिती क्या है तो उनका यह मैं तो नहीं बसा सकता है एजुकेशन मिनिस्टर बैठें वो बता है तो एजुकेशन मिनिस्टर खड़े ओके बोलते हैं कि जब भारत की साक्षरता लगभग सौ प्रतिशत है उस समय इंग्लेंड इंग्लेंड माने तीन राज्यों का समू अभी जिसको आज कल बृतें कहा जाने लगा है स्कॉट्लेंड आयरलेंड और न्यू साउथ वेल्स मिलाके तो वो कहते हैं कि यह जो तीन सेवन तो फिर पूछ रहे हैं कि भई कारण क्या है इसका भारत में इतनी साक्षरता और हमारे यां कुछ भी नहीं तो वो कह रहा है टीवी में कॉले कि इस समय भारत में सात लाख बत्तीस हजार रवेन्यू विलेजिस हैं राजस्स वाले गाउं तो नोन रवेन्यू वाले उसने का वो मुझे नहीं मालूँ वो करा सात लाख बत्तीस हजार राजस्सु गाउं हैं और ऐसा एक भी राजस्सु गाउं नहीं है जहां पर इसकूल की व्यवस्था नहीं है तो फिर उसको प्रशन पूछा गया कि क्या भारत के लोग इसको इसकूल कहते हैं तो उनका न मेरे पास कोई शब्द नहीं है जो गुरकुल के बराबर हो तो मैं स्कूल कहता हूं तो हम ऐसा मान लें कि मैकॉले बोल रहा है दो फरवरी अठारे सो पैंतीस को हाउस ऑफ कॉमंस में कि भारत के सात लाख बत्तीस हजार गाउं में कोई भी ऐसा गाउं नहीं है जहां पर गुरकुल नहीं हो इसका अर्थ क्या है हर गाउं में एक गुरकुल है फिर उसको पूछा गया इस गुरकुल में क्या होता है तो उनका पढ़ते हैं पढ़ते हैं तो कितने विद्यारती हैं तो उसने का सबसे बड़ा गुरकुल मैंने देखा है वो बीस हजार विद्यारत और जो सबसे छोटा गुरूकुल मैंने देखा है, वो 200 विद्यार्थियों का है, माने जो गुरूकुलों के बड़े होने कांदाज़ा हम लगाना चाहें, तो 200 विद्यार्थियों से लेकर 20,000 विद्यार्थियों तक के गुरुकुल इस देश में चलते हैं 1835 के आसपास फिर वो पूछ रहे हैं कि ये जो 20,000 विद्यार्थियों का गुरुकुल है इसके व्यवस्था कैसे होती है ये तो बहुत बड़े विद्यार्थियों का समू है, कैसे पढ़ाते हैं, व्यवस्था कैसे होता है, तो वो कहता है कि भारत के इन सभी गुरुकुलों में मौनिटोरियल एजुकेशन होती है, मौनिटोरियल एजुकेशन का मतलब हम सब समझते हैं, कि आचारी ने किसी विद्यार्थी वर्ग को तैयार किया, मान लीजे उसमें 50 विद्यार्थी, अब वो 50 विद्यार्थी अपने से नीचे वालों को पढ़ाएंगे, और वो 50 विद् का समू है जिनको वो नियमित रूप से पढ़ाते हैं तो वो बीस हजार विद्धियार्थियों का गुर्कुल आराम से समालते हैं और उसने परिभाशा दिया है कि जो आचारे बीस हजार विद्धियार्थियों के गुर्कुल को समालते हैं उनको भारत में कुल्पती कहा जात या फिर उसको पूछा गया है कि यह जो गुर्खुल चलते हैं इनमें विद्यार्थी हैं वो किस वर्ग के हैं तो वो कहता है कि भारत के नागरिक चार वर्णों की बात करते हैं ब्राम्वन, छत्रिय, वैश और शुद्र तो वो कहता है कि ये सभी विद्यार्थी इन समूहों में से आते हैं तो एक अंग्रेज उसको पूछ राए कि हमने तो कभी सुना था कि भारत में ज्यादा सिक्षा ब्राम्वनों के लिए है वो कहता है नहीं, दस्तावेज बताते हैं कि ब्राम्वनों के लिए भी सिक्षा है वैशियों के लिए भी है, छत्रियों के लिए भी है और शुद्रों के लिए भी है तो फिर उसको पूछ रहे हैं कि क्या तुम परसेंटेज में ये बता सकते हो कि ब्रामण कितने हैं वैशे कितने हैं चत्रिय कितने हैं शूद्र किसने हैं तो वो कहता है कि दक्षुन भारत के जितने गुर्कुल हैं, उनमें शूद्रों की संख्या सबसे जादा है, और पश्चिम भारत के जितने गुर्कुल हैं, उनमें वैशियों और ब्रामणों की संख्या लगभग बराबर हैं, और उत्तर भारत के जितने गुर्कुल हैं, उन वो ये कहते हैं ये कैसे संभव है कि शूद्रों की संख्या दक्षिन भारत के गुरुकुलों में सबसे ज़्यादा है। तो वो एक उत्तर दे रहा है प्रश्न का जिसमें वो बोल रहा है कि दक्षिन भारत के गुरुकुलों में लगबग 58 प्रतिशत लड़कियां हैं और 42 प्रतिशत लड़के हैं तो फिर उसको पूछा गया ये कैसे संभव हो रहा है भारत में तो कहता है कि इस स्वाभा भी खैकियों कि दक्षिन भारत में महिलाओं की संख्या लड़कियों की संख्या लड़कों से ज़्यादा है और वो कह रहा है वैसे तो भारत में सबी जगे लड़कियों की संख्या लड़कों से जादा है और आप जानते हैं कि 1881 में अंग्रेजों ने जब पहला सेंसस कराया पहला जनसंख्या सर्वेक्षन कराया तो उसमें भी रेशियो यही निकलता है महिलाएं लगबग 53 प्रतिशत हैं और 47 प्रतिशत पुरुश है तो वो कह रहा है कि गुरुकुलों में दक्षिन में लड़कियां बहुत ज़्यादा पढ़ती है फिर वो पूछ रहा है कि इन लड़कियों को पढ़ाने के लिए जो अध्यापक है तो वो कहता है कि वो सब महिलाएं ही है लड़कों को पढ़ाने के लिए पुरुश हैं लड़कियों को पढ़ाने के लिए महिलाएं है तो फिर उससे पूछा जा रहा है कि ये जो अध्यापक पढ़ाते हैं इनके लिए कोई ट्रेनिंग सेंटर हैं क्या तो वो कह रहा है कि सभी गुरकुलों के साथ उच्छ अध्यन केंद्र जुड़े हुए हैं जहां पर इन अध्यापकों को तयार किया जाता है और तयार होने के बाद वो गुरकुलों में पढ़ाने का काम शुरू कर देते हैं हर गुरकुल के साथ एक उच्छ अध्यन केंद्र हैं फिर उसके साथ पूछा जा रहा है कि अच्छा ये बताओ भारत के इन स्कूलों में माफ करो गुरुकुलों में क्या विशे पढ़ाये जाते हैं तो वो गिना रहा है कि 18 विशे पढ़ाये जाते हैं 18 विशे पढ़ाये जाते हैं सबसे ज़्यादा किस विशे पर जोर दिया जाता है तो वो कहता है कि भारत के गुरुकुलों में सबसे ज़्यादा गणित पढ़ाया जाता है तो ये गणित कौन सा पढ़ाया जाता है तो वो कहता है वैदिक गणित पढ़ाया जाता है तो फिर अंग्रेज पूछ रहे हैं कि हमारे यहां एक commercial mathematics है तो उनका भारतवाले उसको पढ़ते नहीं है और उसमें उनकी ज़्यादा रूची भी नहीं है वो वैदिक mathematics में ज़्यादा रूची लेते है फिर दूसरा कौन सा विशय है जो सबसे ज़्यादा पढ़ाया जाता गनित के बाद तो कहता है दूसरा सबसे ज़्यादा बड़ा विशय है खगोल शास्त्र इसको सब भारतवासी पढ़ते है फिर तीसरा कौन सा विशय है तो वो कहता है मैटलर जी माने धातु विज्यान फिर चौथा कौन सा विशय है तो वो कहता है कि कारीगरी कारीगरी मा जो बिबिन्न तरह की कारीगरियां गाओं में रहती हैं हमारे सभी गाओं में अठारे तरह के कारीगर होते हैं कोई लोहे का काम करने वाला कोई लकडी का काम करने वाला कोई बांस का काम करने वाला कोई मिट्टी का काम करने वाला तो वो कहते हैं कि सभी गुरुकुलों में ये कारी-गरी पढ़ा ही जाती है 18 विशे उसमें अलग है फिर वो पूछ रहा है कि इसके आगे के विशे बताओ तो कहते हैं वो कि एस्ट्रो फिजिक्स पढ़ाते है एस्ट्रो फिजिक्स समझते हैं और बारत में 1835 में सभी गुरुकुलों में ये पढ़ाया जाता है फिर और क्या पढ़ाते हैं तो कहते हैं रसाइन शास्त्र पढ़ाते हैं रसाइन शास्त्र के साथ और क्या पढ़ाते हैं तो कहता है चिकित्सा शास्त्र पढ़ाते हैं चिकित्सा शास्त्र में क्या विशे हैं तो वो कहता है आउशदी विग्यान एक है और शल्ल किरिया दूसरा है मनि सरजरी है और मेडिसिन है और ऐसे ऐसे करके वो 18 विशे को गिनाता है तो फिर वो पूछते हैं कि कैसे संभव है कि भारत के विद्यारती ये 18 विशे पढ़ हैं तो उनकी उम्र 21 और 22 वर्श की होती है लगबग उनको इतना समय मिलता है 15 साल का जितने में वो सब पढ़ लेते तो फिर उनको पूछा गया कि ये विशे कैसे पढ़ाए जाते हैं रोज पढ़ाए जाते हैं तो उसने का नहीं नहीं रोज नहीं पढ़ाए जाते एक- करके पढ़ाये जाते हैं माने एक विशे लिया और उसको पूरे एक साल पढ़ाया या आठ महीने पढ़ाया नौ महीने पढ़ाया जब वो पूरा हो गया तब उसको छोड़ा फिर दूसरा विशे लिया फिर तीसरा विशे लिया ऐसे करके 15-16 साल में सब विशे पढ़ाये ज evaluation का तरीका क्या है तो उन्होंने कहा कि यहां के जो आचारे और सिक्षक होते हैं वो विद्यारतियों को जब एक विशह पूरा पढ़ा देते हैं तो उसी के आधार पर उनके कौशल को जानने के लिए हुनर को परखने के लिए कुछ काम उनको दे दिये जाते हैं वो काम कितनी कुशलता से करते हैं इसके आधार पर तै होता है यह नहीं है कि क्लासरूम में बैठकर तीन घंटे का कोई क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं क्लासरूम में रट लिया है और आंसर शीट पर वामिटिंग कर रहा है ऐसा नहीं है भारत में उसने मजाक में कहा है लेकिन यह गंभीर है समझने के लिए तो उसको पूछा के आए कि अच्छा आप जरा बताओ कि हमारी इंग्लेंड की स्थिती क्या है अगर ऐसी सिक्षा भारत में है तो इंग्लेंड में तो कहता है जी इंग्लेंड में तो अभी सत्रे प्रतिशत ही साक्षरता नहीं है और वो कह रहा है कि जब भारत में सात लाग बत्तीस हजार गुरकुल है तो पूरे इंग्लेंड में कुल मिलाकर दो सो चालीस भी इसकूल नहीं है और जो इस्कूल है उनमें गणित पढ़ाना तो किसी को नहीं आता है वो एक ही विशे पढ़ाते हैं और वो है बाइबल और कुछ पढ़ाने को इनको नहीं है मुझे थोड़ा इंट्रेस्ट आया विलियम एडम की रिपोर्ट पढ़ने के बाद तो मैंने इंग्लेंड के पिछले 400 साल के इतिहास के दस्तावेज इकठे किये तो पता चला कि इंग्लेंड में सोलवी शताबदी तक तो कोई भी इस्कूल नहीं था इस्ट इंडिया कंपनी जब भारत आई है तब उनके यहां एक इस्कूल खुला था चर्च के पिछवाड़े में गैरेज में गैरेज समझते हैं जहां गाड़ियां खड़ी की जाते हैं एक गैरेज हुआ करता था जो मुश्किल से 15-20 फिट लंबा 15-20 फिट चौड़ा लंदन के एक चर्च में यह लंदन में आप कभी जाएं तो उनका जो स्कूर है जहां पर उनकी पार्लिमेंट है उसके बगल में वो चर्च आज भी है तो उसकी पीछे के हिस्से में छोटे से में इस्कूल खुला था जो उनको पढ़ाता था बाइबल तो बाइबल पढ़ाने वाले इस्कूल उनक सबसे बड़ा दार्शनिक, सबसे बड़ा फिलोसफर, सबसे बड़ा सब कुछ, जो यूरोप में भगवान के अगला अवतार माना जाता है, उसका नाम है प्लैटो, प्लैटो, सबसे महान, वो ये कहते हैं, ये तो ईश्वर का ही अंच है, माने ईसा मसी के बाद यूरोप में अगर किसी की इज़त है, तो वो प्लैटो की है, प्लैटो के बारे में यूरोप के सारे के सारे अर्थशास्त्री, सारे के सारे दूसरे शास्त्री, चाहे वो फिजिक्स वाले हों, कैमिस्ट्री के हों, बाटनी के हों, जूलोजी के हों, इंजिनिरिंग के हों, मेडिकल के ह आप मानते हैं, the whole of the European civilization is a footnote of plateau. मतलब यूरोप की पूरी सब्विता जो है न, प्लेटो के footnote जैसी है. माने प्लेटो ने जितना कुछ लिख दिया है, वो किसी पुस्तक के footnote में अगर है, तो उतनी ही पूरी यूरोप की सब्विता है. मतलब यूरोप की सब्विता का जनक प्लेटो ही है. प्लेटो ने अपनी जिन्दगी में कई महत्वपूर पुस्तकें लिखी हैं, उन में से दो का जिक्र करता हूँ. एक पुस्तक उसकी जो दुनिया में सबसे ज़्यादा चर्चित हुई है, the republic, गनतंत्र. और दूसरी पुस्तक जो बहुत चर्चित है पूरी दुनिया में, laws, LAWS, ये दो किताबें प्लेटो की सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ाई जाती है, बहुत चर्चा होती है. The Republic में प्लेटो लिखता है कि सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती, सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती, समाज का जो प्रभू वर्ग है, प्रभू वर्ग से मतलब सरकार चलाने वाला वर्ग, राजा और राजा के नजदी, इनी को सिक्षित होना चाहिए, बाकी को सिक् का जो वर्ग है उसको आदेश देना है बाकी को तो सब उस आदेश का पालन करना है तो जो आदेश के पालन करता है उनको सिक्षित होने की क्या जरूरत है सिक्षा की जरूरत तो सिर्फ राजा को है और राजा के नजदी की लोगों को है ये जो प्लेटो ने कहा प्लेटो के आज जो दूसरा उसका great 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 philosopher या उसका great great student Aristotle Aristotle कहता है कि मेरा जो गुरु बोल गया है उसी पर मैं सहमत हूँ सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती समाज का जो प्रभू वर्ग है माने जो संचालन करता है राजिका, उसके राजा, मंत्री, मंत्रियों के नजदी के अधिकारी बस इनको पढ़ाई होनी चाहिए बाकी किसी को नहीं अरिस्टोटल के बाद जितने भी philosopher आये हैं और latest, Russo, Dekarte, Levinitz ये सब अपनी-अपनी किताबों में लिख रहे हैं सिक्षा की जरूरत किसी को नहीं होती अगर जरूरत है तो थोड़ा राजा को है माने यूरोप में प्लेटों के समय से चली हुई विचारधारा आज अठारवी शताबदी के सभी दार्शनिकों तक सतत चली आई है से पूरती की जाए तो प्लेटो लिखता है रिपब्लिक पुस्तक में ही कि राजा को अगर अपने बच्चों को सिक्षा दिलवानी है या खुद को सिक्षा लेनी है या उसके मंत्रियों को सिक्षा दिलवानी है तो इसके लिए स्कूल नहीं चाहिए कोई सिक्षक को पकड़ लाइए राजा को महल में आके पढ़ा देगा कोई सिक्षक को पकड़ लाइए राजा के बच्चों को उसके घर में पढ़ा देगा कोई सिक्षक को पकड़ लाइए मंत्रियों को वहां पढ़ा देगा इस्कूल की क्या जरूरत है तो फिर प्लेटो को कई बार पूछे जाने वाले प्रश्णों में से एक है कि स्कूल क्यों नहीं चाहिए तो वो कहता ये फालतू का खर्चा है वो ये कहता इस्कूल बनाने से अच्छा है एक बनाओ ऐसा इस्थान जहां पर मनोरंजन हो सके इस्कूल की क्या जरूरत है घर में आके कोई पढ़ा देगा क्या जरूरत है इस्कूल की तो इसलिए इंगलैंड में इंगलैंड के पड़ोसी फ्रांस में जर्मनी में स्वीडन में सुड्जरलेंड में 60 वी 70 शताब diffी तक एक भी इस्कूल नहीं खोला गया बात में क्या हुआ? Christianity का असर जैसे जैसे बढ़ा यूरोप में आप जानते हैं कि Christianity यूरोप में 2000 साल पहले ही आई है उसके पहले यूरोप Christian नहीं था यूरोप की छोटी छोटी जातियां, जन्जातियां होती थी जो 1000 से जादा हैं समू हैं छोटे छोटे वो अपना अपना धर्म और संस्कृती माना करते थे उनके हां इसायत क्या होती है मालूम नहीं 2000 साल से इसायत आई है तो जब इसायत का बहुत प्रचार हुआ और समाज और इसायत के बीच में संघर्ष हुआ तब उन्होंने Bible स्कूल शुरू किये और वो Bible स्कूल पूरे इंगलेंड में फैले फ्रांस में जर्मनी में फैले तो वो कह रहा है टीवी में कोले कि हमारे इहां तो कुछ स्कूल चलते है वहां सिर्फ Bible पढ़ाई जाती है और कुछ नहीं पढ़ाई जाती है और Bible भी पढ़ाई जाती है तो संडे को पढ़ाई जाती है बस Monday से Saturday छुट्टी रहती है और उन स्कूलों को इंगलेंड के दस्तावेज़ों में Sunday Schools कहा जाता है और ये स्कूल शुरू हुए है और आज तक चल रहे है आप यूरोप में कहीं भी जाईए Sunday Schools आपको मिलेंगे जहांपर आप Bible पढ़ सकते है Bible में New Testament पढ़ाते है Old Testament पढ़ाते है दोई चीज़ें पढ़ाते है इसके लावा कुछ नहीं गनित क्या होता है Physics क्या होती है Chemistry क्या होती है Metallurgy क्या होती है Surgery क्या होती है Medicine Science ये कुछ उनको अठारवी शताबदी तक मालूम नहीं है ऐसा गरीब देश है England और उनकी ऐसी सिक्षा विवस्था है जो उनका पहला स्कूल खुला है जिसमें मुश्किल से 200 स्क्वेर फिट की जगे है उसमें उन्होंने पहली ही बार में 200 विद्यार्थी ले लिए अब 200 स्क्वेर फिट में 200 विद्यार्थी कैसे बैठते होंगे कल्पना गरलुआ कितना इस्पेस होगा उनके पास एक शब्द इस्तेमाल होता है अंग्रेजों के यहां ब्रीधिंग स्पेस ब्रीधिंग स्पेस भी नहीं है एक एक गुर्कुल तो पाँच पाँच हेक्टेर में बने हुए है एक हेक्टेर में लगबग पाँच एकड़ होते है पचीस एकड़ में गुर्कुल बने हुए और वो कहरा है कि भारत के बहुत सारे गुर्कुल रेजिदेंशियल हैं जहां पर विद्यारतियों को रहने और खाने की विवस्ता है और कुछ गुर्कुल ऐसे हैं जो डे स्कूल की तरह से चलते हैं विद्यारती सुबह आते हैं शाम को पढ़के अपने घर वापस जाते हैं फिर वो उसको पूछा जाता है कि भारत के विद्यारतियों को ये सारी की सारी जो सिक्षा दी जाती है इसका कोई वर्गी करन है क्लैसिफिकेशन है तो वो बहुत सुंदर उत्तर दे रहा है जो हमें इस पे रिसर्च आज जरूरी है करना वो ये कह रहा है कि भारत के विद्धियार्थियों को पूछता हूँ क्या पढ़ते हो तो कुछ विद्धियार्थी कहते हैं हम सिक्षा ले रहे हैं कुछ कहते हैं हम विद्धिया ले रहे हैं ये विद्धिया क्या है सिक्षा क्या है मुझे समझ में नहीं आता लेकिन ये हर गुरुकुल में मुझे सुनाई देता है किलो गया है नाम सब हैं विद्याले और काम कर रहे हैं सिक्षाले का हैं कि नहीं कोई भी विद्याले ले लो एक दो तीन नाम विद्याले विद्याले महा विद्याले ये विद्याले काम सब सिक्षाले का कर रहे हैं शायद ये महिकॉले का असर है क्योंकि महिकॉले को सिक्षा और विद्या में अंतर नहीं मालूम था हमें भी नहीं मालूम है हम जानते नहीं है कि विद्या क्या होती है और सिक्षा क्या होती है विद्या जो है अपनी जिंदगी को अध्यात्म के रास्ते पर ले जाने वाली अपने जीवन को उचा उठाने वाली, आत्मा का परमात्मा से मेल कराने वाली, मनश्य शरीर छूटने के बाद हमारी आत्मा परमात्मा से मिल जाए, इन सब बातों को सिखाने वाली, धर्म क्या है, अधर्म क्या है, न्याय क्या है, अन्याय क्या है, छोडने वाला क्या है रग्रहन करने लाए क्या है ये सब ग्यान देने वाली या विवेक देने वाली ये तो हैं विद्या है और बाकी हमने mathematics पढ़ लिया हमने chemistry पढ़ लिया हमने ये physics पढ़ लिया हमने ये commerce सीख लिया हमने वो ये है सब सिक्षा तो कह रहा है कि भारत के सभी गुर्कुलों में विद्या है और सिक्षा है लेकिन वो इतना समझ में आ गया है कि ये जो विद्या है वो सिक्षा से उची है इसलिए भारत में गुर्कुल में जाने वाला सभी अपने को विद्यार्थी कहता है सिक्षार्थी कोई नहीं कहता अपने को क्योंकि मूल जो वो सीखने आया है वो कुछ और सीखने आया है खाली गणित सीखने नहीं आया है या खाली कॉमर्स सीखने नहीं आया या खाली मेटलर्जी सीखने नहीं आया विद्या सीखने आया है इसलिए विद्यार्थी कहलाना वो पसंद करता है अपने आपको और वो कहता है कि जितनी उची कल्पना भारत में है विद्या और सिख्षा की हम तो उसके दूर दूर कहीं नजदीक तक नहीं है फिर उसको पूछा जाता है कि अच्छा ये बताओ कि भारत में हायर स्टुडी सेंटर हैं क्या तो कहता है कितने हैं तो संख्या गिना रहा है पंद्रे हजार आठ सो कुछ हायर स्टुडी सेंटर का मतलब क्या है हायर स्टुडी सेंटर का माने विश्व विद्याले उनकी जो परिभाशा है ना उस परिभाशा में विश्व विद्याले हाइर स्टेडी सेंटर हमने तो कुछ दो चार नाम सुने हैं एक नालंदा का हुआ करता था एक तक्षिशिला का हुआ करता था लेकिन 1835 में मैकॉले बोल रहा है अपने पार्लिमेंट में कि 15800 कुछ विश्व विश्व्ष है के निपण है कोई एक विश है जैसे वो नाम लिखके बता रहा है मेरे पास यह सब नाम है 15800 और उसकी CD है अगर LCD प्रॉजेक्टर हो तो मैं आपको दिखा सकता था लेप टॉप मिरे पास अभी है उसमें सब फीड किया हुआ है एक विध्याले है माफ करिए विश्व विद्याले है अमरावती विश्व विद्याले मशूर है किस बात के लिए वो मैटलर जी के लिए मशूर है धातु विज्यान सिखाया जाता है और पूरा विश्व विज्याले धातु विज्यानियों से भरा हुआ है और धातु विज्यान कई तरह का है जैसे कच्चे लोहे से फॉलाद बनाना, जैसे जमीन में से लोहा, तावा, पीतल, सुरी, लोहा, तावा, सिल्वर, माने चांदी, और सोना, ये जो दूसरी दूसरी बेशकीमती धातुएं निकलती हैं, इनका एक्स्ट्रेक्शन कैसे किया जाए, ये सिखाने वाला, बने आज जो हमारे हाँ, आई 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 टीज में सिखाए जाता ना, मेटलर्जी में, वही वहाँ, उस समय यूनिवर्सिटीज में सिखाए जाता, फिर वो कह रहा है, एक विश्व विद्याले में गया था, कांगड़ा विश्व विद्याले, कांगड़ा मने हिमाचल, तो वो किस के लिए मशूर है, तो कह रहा है, ये सरजरी के लिए मशूर है, तो उसको पूछा जा रहा है कि किस तरह की सरजरी होती है, तो कहता है जी हम सोच नहीं सकते वैसी सरजरी होती है और उसको उसने शब्द दिया है जिसको आज के इक्विवेलेंट अगर मैं कहूं तो राइनोप्लास्टी राइनोप्लास्टी सरजरी का लेटेस्ट साइंस है 21 वी शतावदी का जिसमें आपके शरीर के किसी अंग के चमड़े को निकाल कर किसी दूसरे अंग पे लगा दिया जाए और ये 1835 में वो बोल रहा है कि कांगडा विश्विद्याले में तो ये सब सिखाया जाता है और सब सीखते हैं राइनोप्लास्टी तो वो कहता है मैंने मेरी आँखों से एक ऑपरेशन देखा है जिसमें पैर किये नीचे के हिस्से से माने गुटने से नीचे के हिस्से से चमड़ी निकाल कर नाक पर लगाई गई और वो कहता है 21 दिन में वो पूरा ठीक हो गया है पता ही नहीं चलता है कि इसका कोई ऑपर किया है कि मैंने ऐसा देखा मैंने वैसा देखा फिर इसी तरह एक अंग्रेज अधिकारी है वो खड़ा होके चिलाने लगता है मैंने भी देखा है करनल कूट उसका नाम जैसे ही उसने सुना तो वो भी खड़ा हो गया उसने का मैंने भी देखा है एक बार मैं भारत देश था, हैदर अली के साथ मैंने युद्ध लड़ा था, हैदर अली ने मुझे परास्त कर दिया था, मेरी नाक काट दी थी, मैं कटी हुई नाक लेके वहां से भागा था, और बेलगाम नाम का भारत में कोई एक गाउं है, वहां के एक वैद ने मेरी नाक का ओपरेशन किया था, और जोड दिया था और अभी वो नाक मेरी ऐसी है वो खड़े वो के बोल रहा तो उसको सब सांसत पूछ रहें कि अच्छा तुम्हारी नाक ही काटी थी सिर्क्यों नहीं काटा क्योंकि तुम तो परास्त हो गए थे तो तुम्हारा सिर क्यों नहीं काट दिया तो वो कहता है भारत के राजा बड़े दयालू है उनके मन में बड़ी दया है दुश्मन को भी पूरा मारते नहीं है भंग भंग करके छोड़ देते हैं और भारत में नाक कटना ही बहुत बड़ी बदनामी की बात है हमारे यहां ऐसा कुछ तो यह करनल कूट के जो कहे हुए और मैकॉले के कहे हुए इन दस्तावेजों से अंदाजा लगता है कि सरजरी कोई बहुत उचे इस तरकी थी फिर इन सरजरी को करने वाले जो आचारे होते थे उन आचारेओं के उपकरण कैसे है उसका वो डिस्क्रिप्शन कर रहा है और आपको सुनकर आचारे होगा कि सामन ने रूप से सरजरी का एक आचारे आचारे माने आज का MS Master of Surgery उस जमाने का आचारे तो वो कहते हैं कि सामन ने रूप से एक आचारे के पास कम से कम 500 instruments तो होते ही हैं वो कहता बीसियों तरह की तो उनके पास क्लिप्स हैं ये जो दो वाली होते ही ना पकड़ बीसियों तरह की और सभी उच्छ स्तर के लोहे से बनी हुई जिन में कभी जंग नहीं लगता फिर वो कहता भारतवासी बिना जंग का लोहा बनाना तो दसवी शताबदी से जानते हैं हमने उनसे ही सीखा है हमको लोहा बनाने की तकनीक भारत से ही आई है और ऐसा लोहा बनाना जानते हैं जिस पे कभी जंग नहीं लगती वो आज भी कभी देखना हो तो चले जाए ये महरोली का खंबा खड़ा हुआ है वो कहता है इनको ऐसा लोहा बनाना आता है तो इंस्ट्रूमेंट अच्छे अच्छे बना लेते हैं और वो एक मजे की बात कह रहा है कि जिस समय इंग्लेंड में हम चिकित्सा कराते हैं अपनी कोई बीमारी की तो उस समय अठारे सो पहतीस में इंग्लेंड में चिकित्सा क्या होती है जरा सुनिये और यहां कोई अलोपेथी डॉक्टर है तो वो जरा ध्यान से सुने अठारे सो पहतीस में इंग्लेंड में चिकित्सा व्यवस्था होती है तो क्या है एक ही चिकित्सा है उनके पास हिपोक्रेटिस medicinal system एक हिपोक्रेटिस नाम का कोई आदमी हुआ इंग्लेंड इसा से करीब ढाई सो साल पहले सौरी ग्रीस में हुआ इंग्लेंड में नी ग्रीस में हुआ तो उसने कुछ सिद्धान्त दिये हैं वही सिद्धान तैलोपैथी का मूलाधार है सारे के सारे सिद्धा तो हिपोक्रेटिस क्या कहता है वो कहता है शरीर में कोई भी बीमारी घुज गई तो उसका एक ही कारण है कि रक्त आपका दूशित हो गया है कोई भी बीमारी हो सर्दी हो गई जुकाम हो गया बुखार आ गया खासी हो गई आपको डायरिया हो गया डिसेंट्री हो गई लंग इंफेक्शन कुछ भी हो गया तो हिप्पोक्रेटिस एक ही बात में डाइगनोसिस देता है कि आपका रक्त दूशित है अब इस दूशित रक्त को निकालो शरीर में से यही चिकित्सा है तो वो कहता है कि भारत वासी चिकित्सा कैसी करते हैं और हमारे डॉक्टर कैसी करते हैं वो कहता है कि जब मुझे बुखार आता है और मैं किसी डॉक्टर के पास जाता हूँ तो वो मेरी हाथ की नस काट देता है और उसमें से खून निकलने लगता है और वो कहता है ये खून जब तक निकलेगा नहीं तब तक बुखार तुम्हारा खतम होगा नहीं कभी-कभी मुझे डर लगता है कि खून के साथ जान न निकल जाए मेरी और वो यह कहता है कि भारत में जो चिकित्सा व्यवस्था है इतनी अद्बुत है कि कुछ बुखार आ जाए कितने से भी कितना बुखार आ जाए वो कुछ चूरन खिला देते हैं और अगले दिन अमेरिका की आजादी के बाद सबसे पहले राश्वपती जॉर्ज वॉशिंगटन आपको मालूँ है उनकी मृत्तिव कैसे हुई उनको आया बुखार तो यह जो हिप्पोक्रेटिस मेडिशनल सिस्टम है न हाँ एक ही सिस्टम है उनके पास हिप्पोक्रेटिस मेडिशनल स इस्टप जिस पर उनके आप बहुत थीसिस लिखे गए हैं बहुत काम हुए तो उनको आ गया बुखार और बुखार हो गया बहुत एक सो तीन एक सो चार डिगरी तो उनका डॉक्टर आया और उनके दोनों हातों की नस काट गया हां और कहा कि यह खून बहने दो अभी मैं और मैंकोले कह रहा है कि जिस समय हम तो सिर्फ नस काट के खून निकाल के इलाज करते हैं बारत के लोग पता नहीं क्या-क्या जड़ी बूटियों से चूरन बनाते रहते हैं और वो कहता है कि इनके कॉम्बिनेशन इतने परफेक्ट हैं कि एक दो बार ही खाना पड़ता है उसके बाद खाना ही नहीं पड़ता फिर उसको पूछा गया क्या तुमने कोई लिस्ट बनाई है ये जो चूरन में कॉम्बिनेशन है इसके तो कहता है हाँ मैं एक लिस्ट बना रहा हूं उसमें कुछ मेडिसनल हर्ब्स हैं कुछ रूट्स हैं कुछ प्लांट्स हैं तो व इच्छा है वहां चिकित्सा भी दे रहे हैं सरजरी भी दे रहे हैं मेटलर्जी भी दे रहे हैं वगएरा वगएरा क्यों दे रहे हैं तो वह कहते हैं भारत के सबी आचारी कहते हैं कि जीवन एकांगी नहीं है अभी यह देखिए फिलोसफी की बात जीवन एकांगी नहीं है और चुकि एकांगी नहीं है तो इसमें सब तरह के ज्जान की जरूरत होती है तो हर विद्ध्यारथी को सभी तरह का ज्जान होना चाहिए विशेशक गिता उसको किसी एक में होनी चाहिए ज्जान उसको सब तरह का होना चाहिए तो कहता है कि जो primary level की ज्जान है वो सब को दी जाती है medicine की, surgery की, metallurgy की, mathematics की जब वो विद्यार्थियों की रुची उत्पन हो जाती है तो किसी एक विशे में उनको विशेशक्य बना दिया जाता है और फिर वो विद्यार्थी समाज में चला जाता है उसकी सिक्षा पूरी हो जाती है विद्या पूरी हो जाती है फिर वो समाज को अपनी सेवाएं देता है और वो एक महत्यू की बात कह रहा है कि भारत के विद्यार्थी इन सब गुर्कुलों से जब पढ़कर निकलते हैं तो उनको संकल्ब कराया जाता है संकल्ब कराया जाता है तो उनको ये कहा जाता है कि देखो ये जो ब्रह्मांड जगत है वो उसको अंग्रेजी में एक्स्प्लेइन कर रहा है ठीक से नहीं कर पाया कहीं गलती है वो मैंने ठीक कर दिया है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उनके समझ की बाहर है जो हमारी समझ के लिए सामाने है क्योंकि हर सब्विता में कुछ बातें विशेश होती है जो दूसरी सब्विता में नहीं मिलती है तो बाहर वाला आकर उसको जिस चश्मे से देखेगा हमारा चश्मा उससे बिलकुल अलग होगा तो वो कह रहा है कि भारत में ऐसा बोलते हैं मानते हैं कि ये जो ब्रह्मान्ड जगत है इसमें मनुष्य ही नहीं है मनुष्येतर बहुत सारे प्राणी हैं पक्षी हैं, जीव हैं, जन्तु हैं और सब भारत वासी मानते हैं कि सब में आत्मा है सब में आत्मा है और प्लेटो क्या कहता है प्लेटो करे जरा इसका सोचो वो रिपब्लिक में लिख रहा है और लॉज में उसको रिपीट किया है वो ये कहता है आत्मा सिर्फ राजा में होती है प्रजा में आत्मा ही नहीं होती प्लेटो का है ये मेरा नहीं वो कहता है आत्मा सिर्फ राजा में है प्रजा में आत्मा है ही नहीं इसलिए कानून सब प्रजा के लिए है आदेश देने का अधिकार राजा को है और प्लेटो तो कहता है कि राजा के मुझे जो निकल गया वही कानून प्रजा को उसी का पालन करना है अच्छा फिर प्लेटो ने स्ट्रेटिफिकेशन किया है कि राजा तो एक वर्ग है उसके नीचे के वर्ग के उसने वर्गी करण किया है की प्रजाम है पहला कौन तो कहता है कि यह जो उद्योगपती है वयापारी हैं धंदा करने वाले यह पहले इस तर के दूसरे इस तर पर कौन तो अध्यापक हैं और कारीगर हैं और म्यूसिशियन है संगीतकार है पेइंटर है आगे जादी दो तीसरे नमबर पर कौन? तो तीसरे नमबर पर खेत में काम करने वाले मजदूर हैं, फैक्टरी में काम करने वाले मजदूर हैं वो चौते नमबर पर कौन? तो कहता है, इस्त्रियां महिलाएं वो चौते नमबर पर आखरी पांचमा कोई नमबर नहीं है वा तो वो कहता है प्लेटो कि मैं कभी-कभी कलपना करता हूं कि प्रजामे गलती से आत्मा आ गई तो इस्त्रियों में तो कभी नहीं आती इसलिए वो लॉज में लिख रहा है कि कभी भी किसी नियाधीश को किसी इस्त्री की गवाही पर विचार ही नहीं करना चाहिए क्योंकि इस तरी को सत्तिका ग्यान नहीं है उसको विवेक नहीं है क्योंकि उसको आत्मा नहीं तो आप जानते हैं ये जो मौडर्न जस्टीश जुडिशियल सिस्टम निकला जिसमें से IPC, CRPC और CPC आया और हमने बिना सोचे समझे उसको अपने देश में अपनाया इस जुडिशियल सिस्टम में 1950 तक किसी महिला की गवाही को माना ही नहीं जाता था यूरोप में अदालत में चलने वाले किसी भी मुकदमे में किसी महिला की गवाही नहीं मानी जाती थी तो क्या हुआ फिर यूरोप में एक बगावत हुई जिसको वीमेंस लिव कहा जाता है इस्त्री मुक्ति और इसका नेत्रत तो किया एक फ्रांसी सी लेखिका ने उसका नाम था सिमोन दबोवार उसके एक गुरू हुआ करते थे जियोपाल सात्र जिनको आधुनिक दार्शनिकों में बहुत उचा इस्थान मिला हुआ तो सिमोन दबोवार ने सालो साल आंदोलन चलाया तब फ्रांस में इतना हुआ कि किसी तीन इस्त्री की गवाही एक पुरुष के बरावर है इतना हुआ बस इतना ही हुआ और उसके बाद सिमोन दबोवार मर गई और वो कहती थी कि मैं इतना ही करापाई यही मेरे लिए बहुत है कि कम से कम अदालत ने तीन महिलाओं की गवाही एक पुरुष के बरावर तो मानी और प्लेटो चुकि ये कहता था कि इस तरी में आत्मा नहीं होती है तो 1950 तक यूरोप के किसी भी देश में महिलाओं को वोट डालने का अधिकार नहीं था वोट डालने का तो छोड़ दो बैंक में एकाउंट खुलने का अधिकार नहीं था किसी महिला को एकाउंट खुलेगा तो उसके पती का खुलेगा महिला का नहीं खुलेगा और जो बिदवा है तो तो उसके बेटे के नाम से खुलेगा महिला के नाम से नहीं खुलेगा जो बेटा ही नहीं है तो तो पडोसी के बेटे के नाम से खुलेगा हाँ उसके नाम से बेंक एकाउंट नहीं खुल सकता और 1950 तक यूरोप के किसी भी शहर में महिला घर से अकेली नहीं निकल सकती क्यों आत्मा नहीं है तो पता नहीं कहां जाएगी तो उसलिए उसके साथ में पुरुष का होना जरूरी है वो चाहे तीन साल का ही क्यों नहीं हो और प्लैटू ने लिख दिया ना इस्तरी में आत्मा नहीं होती तो सारे यूरोपियन दार्शिकों ने कहा है कि इस्तरी तो मेज कुर्सी जैसी होती है जब तक इस्तेमाल करो अच्छी लगती है नहीं लगती बाहर फेग दो दूसरी ले आओ ये है उनकी फिलोसफी तो मैकॉले ये सब वरणन कर रहा है कि हम तो सोची नहीं सकते हैं हमारे यहां महिलाएं गुरुकुल की आचारे हो सकती है वो कह रहा है भारत में आदे से ज़्यादा गुरुकुलों की आचारे महिलाएं आदे से ज़्यादा और वो कह रहा है कि ये सिर्फ गुरुकुलों की नहीं हाइर स्टडी सेंटर में भी यही है तो उसको पूछा जा रहा है कि ये भारत में ऐसा कैसे हो गया महिलाओं को इतनी सिख्षा मिल गई इतनी ऊपर आ गई तो वो कहते हैं भारत वाले बिलकुल विचित्र हैं ये कुछ और मानते हैं हम मानते हैं कि इस्तरी में आत्मा नहीं होती भारत वाले कहते हैं कि इस्तरी परमात्मा के सबसे नजदीक होती है आप बेखको कि उसमें पुरुश से कुछ गुण ज्यादा होते हैं अब हमारे सभी शास्त्रों में आप यह देख सकते हैं चाहे रिगवेद में देखना हो तो देख लीजे रिगवेद के कई सूत्र ऐसे हैं जो यह बताते हैं कि इस्तरी पुरुश ज्यादा होता है वही सारा खेल खेलता है पुरुष में नहीं है इस्त्री तय करती है कि बच्चा होगा या नहीं होगा पुरुष में कोई दम नहीं है तो ये आज की Modern Science कहती है हमारी Science तो बहुत पहले कह चुकी है कि इस्त्री ईश्वर के सबसे नजदीक है हमारे कई शास्त्रों में ऐसे सूत्र है जो ये कहते हैं कि जब समाज को ये पता ना चले कि क्या करना क्या नहीं करना तो इस्त्रियों से पूछो वो बताएंगे कि क्या करना क्यों? क्योंकि उनको फंक्शनल नॉलेज सबसे ज़्यादा होती है फंक्शनल नॉलेज हम समझते है जो क्रियात्मक ग्यान है जिससे कुछ हो जाता है ऐसा ग्यान उनको सबसे ज़्यादा है और फालतू ग्यान पुरुशों को बहुत होता है और उसका तमाशा देखना हो तो भारत की संसद को देख लो देखा आपने संसद में जो पुरुष संसद है वो मा वहन की गालियां देते हैं और इस्त्री संसदों को चुपचाप निकल जाना पड़ता है भारत में पता है क्या माननिता है भारत में माननिता ये है कि भाषा का विकास इस्त्रियों ने ही किया है पुरुष की ताकत नहीं है भाषा का विकास करने है क्यों? क्योंकि भारतिय भाषाओं में भारतिय भाषा हैं पता है? संस्कृत, तमिल, तेलगु, कन्नड, मले आलम, बंगाली, मने बंगला, आसामी, उडिया ये सब भारतिय भाशा है और हिंदी उर्दू मिलने से पहले अभी तो हिंदी हिंदी नहीं रही है उसमें बहुत कुछ उर्दू गुज गई है फारसी पता नहीं क्या क्या गुज गया तो हिंदी उर्दू मिलने से पहले और बाकी सब भारतिय भाशा है आपको मालूम है इन में गालिया नहीं है एक भी गाली नहीं है और गाली नहीं है तो ये सिद्ध करता है कि ये भाषा इस्त्रियों नहीं रची है हाँ क्योंकि इस्त्रियों में कितना भी गुसा हो गाली नहीं निकलती उनके मुँसे क्योंकि ईश्वरी ये गुण है उनमें कुछ तो महकुले कह रहा है कि भारत में इस्तरी ईश्वर के नजदीक है परमात्मा के नजदीक है और वो एक सुत्र सुना रहा है पता नहीं उसको कहां से मिल गया वो कहता है भारत के लोग ऐसा कहते है कि इस्त्री के बिना मोक्ष नहीं होता और ये एक दिन मुझे भी अनुवव हुआ है मैं धक्षन भारत में गया था एक गाहों में व्याक्यांदे ने ओ गाहों में एक मंदिर है बड़ा मशूर मंदिर है मैंने सोचा मैं भी दर्शन करूँ तो पुझारी ने का आप अंदर नहीं जा सकते मैं पूछा क्यों कि आप ब्रह्मचारी है मैं पूछा तो क्या हुआ ब्रह्मचारी हूं अंदर नहीं जा सकता नहीं जा सकते क्यों नहीं जा सकता कि आप पवित्र नहीं है मैं पूछा वो कैसे उन्होंने का पवित्रता तो इस तरी के आने के बाद ही आती है हाँ और वो ब्रह्मुचारी ने इतनी गंभीरता से कहा कि मैं देखने लगा उसका चेरा ये बोल क्या रहा है तो उसने कहा कि इस तरी के जीवन में आने के बाद ही पुरुष पवित्र होता है उसके पहले तो वो लंपट होता है तो मंदर में मुझे गुसने नहीं दिया उसने और वो कहता आप तो क्या हजारों साल से यहां कोई भी व्यक्ति बिना पत्नी के मंदर में गया नहीं है तो मैंने का ठीक है फिर कभी हो तो सोचूँगा तो मैं वापस चला आया ये बात को महकौले बोल रहा है वहाँ कि भारतवासी बोलते हैं कि मोक्ष इस तरीके साथ ही होता है और हमारे सभी रिशी मुनी ग्रहस्त थे सद ग्रहस्त थे ब्रह्मचारी नहीं थे तो बहुत वह जा कि भारत में तो इस तरी का यह हैसियत भी दे देते हैं आपको मालूम है यूरोप में धाई अजार साल एक परंपरा चली है विच हंटिंग बहुत किताबें लिखी गई है इस पर बहुत लिखा विच हंटिंग समझते हैं विच माने क्या कहना है हिंदी दायन दायन को ढूंडना और उसको मारना ये बहुत बड़ा खेल चलता था यूरोप के सभी देशों में जर्मनी फ्रांस स्वीडन स्विजलेंड डेनमार्क माने मार देना उनको जिंदा जलाना कभी उनको जमीन में खड़ा खोद के गार देना बाल पकड़के उनको खीच लेना तरह तरह के अत्याचार उनके ऊपर होते थे और किस देश में किस साल में कितनी महिलाओं को भी चंटिंग किया गया इसके रिकॉर्ड्स आजकल में इ जादा महिलाओं को डायन कहके मार डाला गया उसी साल में अब हुआ क्या कहानी में कि विल्यम वेंटिंग ने अपने देश में जो 2500 महिलाओं को डायन मरवाया कहके उसकी चर्चा तो की नहीं आज तक एक किसी महिला को इस देश में डायन सिद्ध करके मरवा दिया उसको इतना ग्लोरिफाई कर दिया कि भारत के सभी गाओं में यही होता है और विलियम वेंटिंग को तो कुछ समझ भी नहीं थी अकल भी नहीं थी अभी थोड़े दिन पहले इस प्रश्ण का मुझे उत्तर मिला भारत देश में आप जानते हैं कि 4500 से जादा बनवासी जातियां हैं 4556 है कुछ बनवासी जातियां जैसे गोंड हैं वो एक बनवासी जाती है ऐसे ही गोंड जैसे 4500 से जादा समू हैं इनके बीच में मैं पुछले कुछ सालों से घूम रहा हूँ और मैंने वहाँ देखा कि सती का मतलब क्या होता है सती कहते किसको है एक बार गौंड लोगों के एक बहुत बड़े सम्मेलन में गया और वहाँ किसी को सती किया जाना था मैंने का चल के देखूं ये होता क्या है सती होना तो वहां हुआ ये था कि एक महिला के पती का दिहान्त हो गया स्वर्गवास हो गया और पती का स्वर्गवास हो गया तो उसकी अंतिम यात्रा के लिए गाउं के लोग जा रहे हैं अंतिम संस्कार वो ऐसे ही करते हैं जैसे हम करते हैं अगनी दाह करते हैं लक्णियां इकटी करते हैं तो मैंने देखा कि उसकी पत्नी आती है और उसके चारों तरफ प्रदक्षणा करती है और संस्कृत के मंत्र बोलते हैं कभी कभी उनको भूल जाएं तो वह अपनी भाषा के मंत्र बोलने लगते लेकिन मंत्र उचार होता है बराबर होता है पूरे समय होता है जितने समय तक लाश जलती है तब तक वह मंत्र उचार करते रहते हैं कुछ ना कुछ बोलते हैं तो मंत्रो चार हो रहा है पत्नी उसकी प्रतक्षणा कर रही है तो एक चक्कर उसने लगाया और उनकी अपनी भाशा में सबके सामने हाथ जोड़ कर कहा कि आज मेरे पती का स्वर्गवास हुआ है समाज में ऐसा कौन सा समू है जो मेरी सुरक्षा की जिम्मेदारी लेगा वो आवश्यक क्योंकि उसको जीवन बढ़ाना है तो इसलिए उसको सुरक्षा की जरूरत है प्राकरतिक सुरक्षा भी चाहिए दूसरे तरह की भी सुरक्षा चाहिए क्या मेरी बेटियां जिम्मेदारी लेंगी बेटियों ने हाँ बोल दिया तो आ जाएगी नहीं बोला तो फिर चौथा चक्कर लगाईगी फिर वो पूछेगी कि क्या समाज के प्रतिष्ठित लोग जिनको हम क्या कहें महाजन महाजन लोग मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर उन्होंने हां बोल दिया तो आ जाएगी ना बोल दिया तो फिर चक्कर लगाएगी पांचमा फिर वो पूछेगी कि इस समाज के आचारे लोग उपाचारे लोग मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर हां बोला तो उनके पास आ जाएगी नहीं तो वापश जाएगी और आखरी चक्कर सात्मा जब लगाएगी तो वो पूछेगी कि क्या पुरोहित पुरोहित हम समस्ते हैं पूजा पाठ करा क्या पुरोहित मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर पुरोहितों ने हां बोला तो उनके पास आएगी नहीं तो चक्कर लगा के गाउं छोड़के चली जाएगी और गाउं कहेगा कि वो सती हो गई ये है सती होना और इसको बिगाड दिया अंग्रेजों ने क्या का कि उसको जवर्जस्ती चिता में धकेल देंगे और ये कर देंगे फिर वो जाती कहा है उसके पीछे पीछे में गया तो उस गाउं का कोई मंदिर होगा वहां जायेगी और अपना बाकी जीवण उसी मंदिर में बिताएगी वो ये कहती है कि जब कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा तो अब भगवान मेरे लिए जिम्मेदारी लेंगे तो मंदिर में जाके पूजा करेगी पाट करेगी अपना जीवन उसी से चलेगा उसका और जैसे ही वो मंदिर में जाके पाठ पूजा करने लगेगी तो समाज की आधरनिय हो जाएगी और सब उसको साश्टा में दंडवत प्रणाम करेंगे फिर हम गोंड लोग कहेंगे कि ये हमारी सती है हम उसको एक्स्प्लेनेशन क्या देंगे वो पती के साथ जिंदा जला दी गई वो सती है सती होना कोई उचा कर्म रहा है इस देश में हम उसको समझ नहीं पाए अंग्रेजों ने जो डेस्क्रिप्शन दे दिया उसी को अंतिम मान के हमने अपना मान लिया कि ऐसा ही कुछ होता होगा ये होता है और ये सिर्फ गोंडों में ही नहीं होता है गोंड हैं भील हैं जितने तरह की जंजातियां हैं ज़्यादा तर में ये होता है तो मैकॉले कह रहा है कि भारत में तो इस्त्रियों का इस्थान बहुत उँचा है परिवार में उँचा है समाज में उँचा है भाषा उनके यहां से निकली है functional knowledge उन्होंने सामाज को दिया है इसलिए इन के लिए तो सब कुछ विशेश होता है इसलिए गुरुकुलों में आचारे इस तर पर बहुत इस्त्रियां हैं ये हैरानी की बात नहीं वो कहता हमारे समाज में उल्टी इस्त्ति है इस्त्रियों का इस्थान सबसे नीचे है इसलिए हमारे यां हर काम में वो सबसे पीछे हैं तो इस तरह की कुछ बाते हैं जो मैकुले के डॉकुमेंट्स बताते हैं और बिलियम एडम ने इससे भी जादा कुछ खोज की है और उसके डॉकुमेंट्स इससे भी आगे की कई बाते हैं कि बारत के ये जो गुरुकुल है इन गुरुकुलों का योगदान क्या है समाज में तो विलियम एडम ने एक गुर्कुल की कहानी लिखी है अपने दस्तावेजों में आंदर प्रदेश में कावेरी नदी के पास विशाका पत्नम से थोड़ा दूर एक गुर्कुल है उसका नाम गाओं का मैं भूल रहा हूँ तो वो गुर्कुल है उसने क्या योगदान दिया है तो वो कहता है विलियम एडम की ये जो गुर्कुल है ये बहुत पुराना है और उसके दस्तावेज पुराने है बारवी शताबदी का वो गुर्कुल है और वो गुर्कुल है सिविल इंजिनिरिंग का कंस्ट्रक्शन में civil engineering तो कहता है इसका योगदान क्या है तो विल्यम एडम कहता है कि इस गुरुकुल के विद्यारती और आचारियों ने मिलके कावेरी नदी पर एक डेम बनाया है बांध बनाया है जो दुनिया का सबसे पहला बांध है मुझे नहीं मालूम था विल्यम एडम के डॉकुमेंट्स पढ़ने के पहले कि दुनिया का सबसे पहला बांध भारत में बना है फिर जैसा उसने डिस्क्रिप्शन दिया है उसको खोजते खोजते में पहुँच गया एक दिक और अपनी आँखों से देख के आया कि वो डैम अभी तक जीवित है उस डैम पर तेलगु भाशा में एक पत्थर लगा हुआ है जिस पर तारीक है सन 1238 में वो बना है आज से लगबग 800 सबा 800 साल पुराना है और वो डैम की विशेशता क्या है पत्थर और चूने से बना है और आप जानते हैं दक्षुन भारत में सबसे ज़्यादा प्रवाह वाली नदी है कावेरी कावेरी जो है ना पेरेनियल रिवर है साल के बारों महीने पानी रहता है उसमें और पानी का फ्लो सबसे तेज है और पानी का दबाओ भी उसका सबसे तेज है तो कावेरी नदी पर जहां सबसे तेज गती से पानी बहता है उस नदी पर बांध बना दिया बांध की लंबाई कितनी है और उसकी चोडाई कितनी है लगबग एक किलोमीटर वीड़ किलोमीटर के आसपस उसकी लंबाई है टेर्ड किलोमीटर लंबा बांध है. और बांध बनाया कैसा है? ऐसा है, जैसे Z होता है ना Z. ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे. Z शेप में पूरा बांध है. तो वो वर्रन कर रहा है, विल्यम एडम के, ये गुरुकुल के विद्यार थी और आचारियों ने बनाया है इसकी विशेश्टा क्या है तो विशेश्टा ये है कि ये जेट शेप में है जेट शेप में क्यों बनाया स्ट्रेट लाइन में क्यों नहीं बना दिया एक रेखी रेखा में क्यों नहीं बना दिया तो कहता है इसका जबाब मुझे नहीं मालूँ क्यों बनाया बहुत दिन मैं भी सोचता रहा कि ऐसा क्यों है अब मेरे समझ में आया थोड़े दिन पहले कि ये जब सीधी रेखा में आप कोई दीवार बनाए और पानी बहुत तेज गती से आए तो दबाव इतना ज़ादा है कि बहुत जल्दी वो तूट जाएगा लेकिन अगर आप उसी सीधी रेखा कि दीवार को ऐसे ऐसे कर दो तो पानी का प्रेशर डाइवर्ट हो जाएगा और वो डेम कभी भी नहीं तूटेगा अब समझ में आया कि वो सवा 800 साल से कैसे जिन्दा है तो वो बोल रहा है कि ये एक गुरुकुल ने बनाया हुआ है और वो गुरुकुल विशाखा पत्नम के नस्दीक कभी चला करता था मैं जब गया इसको देखने देखने के बाद हैदराबाद लोटा तो उनकी जो आर्काईब्स है उसमें गया तो आरकाईब्स में उसके डॉकुमेंट्स मुझे मिल गए और गजट में भी इसके बारे में भरणन है तो वो कहरा विल्यम एडम के भारत के गुरुकुल में पढ़ने वाले विद्ध्यार्थी और उनको पढ़ाने वाले आचारी कितने समाज के काम करते हैं उसका ये नमूना है राजा डैम नहीं बनाते विद्यार्थी और उनके अध्यापक मिलके डैम बना देते है और विलियम एडम लिख रहा है कि भारत में ऐसे हजारों तालाब गाउं गाउं में विद्यार्थियों ने और उनके अध्यापकों ने बना दिये ऐसी हजारों गोशालाएं गाउं गाउं में विद्यार्थियों ने और अध्यापकों ने बना दिये ऐसी हजारों समाज उपियोगी चीज़ है जैसे धरमशालाएं, कुएं, पानी की रहेट ये सब विद्यारतियों ने अध्यापकों के साथ मिलके बना दिये तो विल्या मेडम कह रहा है कि भारत के गुरुकुल सिर्फ सिक्षा का केंद्र या विद्या का केंद्र ही नहीं है ये गुर्गुल अपने विद्यारती और अध्यापकों के साथ मिलकर समाज के इतने बड़े काम कर रहे हैं जो वर्सों वर्षों तक भारत के लोगों के उप्योग में आने वाले हैं तो इस तरह की थी हमारी सिक्षा व्यवस्था अब क्या हुआ इस सिख्षा व्यवस्था को जब मैकोले ने फूरे ठीक से डिस्क्राइब किया लंदन में तो लंदन में ब्रिटिश पार्लेमेंट के सभी सांसोदों ने कहा कि अगर ऐसी सिख्षा व्यवस्था भारत में है तो भारत तो बहुत समुर्द शाली है पैसे वाला है ये हमें समझ में आता है कई गुरकुलों का उसने वरणन किया है जो करशी विज्ञान सिखाते हैं करशी शास्त्रे सिखाते हैं तमिलनाडू के कई गुरकुलों का जिक्र है जिसमें क्रशी विज्ञान ऐसा सिखाया जाता है, जहां एक एकड़ में 56 कुंटल चावल पैदा होता है, उसकी विद्या वो सीखते हैं वहाँ पर, आज भारत में जितने भी agricultural universities है न, वो एक एकड़ में 30 कुंटल से जादा धान कभी पैदा करके दे नहीं पाए, लेकिन 1835 में विलियम एडम कह रहा है, कि एक एकड़ में 56 कुंटल धान पैदा करना तो सामानने बात है, और ऐसी सिख्षा देने वाले, विद्या देने वाले सेकड़ों गुरकुल बारत में, तो कुछ कृशी सिखाते हैं, कुछ मेटलर तो वो कह रहा है कि अब भारत को अगर गुलाम बनाना है, तो इस सिख्षा विवस्था को जब तक हम तोड़ेंगे नहीं, तब तक भारत गुलाम बनता नहीं, तो फिर उसको पूछ रहा है, इंग्लेंड का राजा, कि अब आपके पास क्या योजना है, तो वो कह रहा है क मेरे पास एक योजना है कि हमारी जो सरकार भारत में चल रही है उसको आदेश दिया जाए कि भारत के ये जो गुरुकुल है इंडिजनेस एजुकेशन सिस्टम वो कहते हैं इसको भारत का इस्थानिय सिक्षातंद तो कह रहें जो इंडियन एजुकेशन सिस्टम है या इंड जंदन में यहां से वो चला जाएगा भारत में उसको लागू करा देंगे थोड़े दिन में ये सब गुरुकुल बंद हो जाएंगे क्योंकि हमारे पास जब कानून आ जाएगा तो कानून के डंडे से हम इनको बंद करा देंगे कि ये इलीगल है बंद करो नहीं बंद करे बाद में भारत की संसद में पारित हुआ और उसको लागू किया गया तो उसमें तय ये किया गया कि जितने भी गुरुकुलों में संस्कृत माध्यम से विद्या सिखाई जाती है वो सब गैर कानूनी फिर कहा गया कि जितने भी गुरुकुलों में इस्थानिय भाषाओं की मदद से जैसे तेलगू, तमिल, कन्नड, मलियालम, मराटी, गुजराती इनके माध्यम से विद्या दी जाती है वो भी गैर कानूनी तो कानूनी क्या? कानूनी वो जहां अंग्रेजी के माध्यम से सिक्षा दी जाती है, वो कानूनी तो मेकॉले ने क्या किया? ये कानून लागू कराके फिर भारत के गुरुकुलों पर डंडा चलाया, बुल्डोजर चलवाए, एक एक करके उनका नाश किया जहां गुरुकुल बंद नहीं हो पाए, वहां के अध्यापकों को जेल में डाल दिया, विद्यारतियों को जेल में डाल दिया, कई कई जगे तो अत्यापकों के हाथ काट दिये गए, सिर काट दिये गए, कई कई गुरुकुलों में आग लगा दी गई, उनके पुस्तकाल जला दिये यह सब अंग्रेजों ने अत्याचार सौ साल तक किया 1840 से 1940 तक इधर वो अत्याचार करते गए भारत के गुर्कुल खतम होते गए दूसरी तरफ उन्होंने कॉन्वेंट स्कूल शुरू किये जो यूरोप में आज भी चलते हैं और किसी उद्देश की पूर्ती के लिए चलाए जाते हैं मैं आपको एक इंट्रिस्टिंग बात और बता दू कि जो अंग्रेजी दस्तावेजों का मैं अध्यन कर रहा हूं उसमें से एक और दस्तावेज है ये कॉन्वेंट क्या होता है यूरोप में एक बहुत खराब परमपरा है जो अभी 1950 तक चलती रही जैसे इस्तुरियों को घर में रखना नहीं बच्चे पैदा हुए तो अनाथाश्रम में देना ये उनकी पुरानी परमपरा है और कई लोगों उन्हें तो क्या किया है कि बच्चों को पैदा होते ही घर के बाहर टोकरी में रख दिया कि अनाथाश्रम का कोई आएगा उठा ले जाएगा लेकिन क पाँच बच्चे पैदा हुए, चार को उसने ऐसे ही छोड़ दिया, घर के बाहर टोकरी में रखके, दो को कुत्ते खा गए, दो को नाथ आश्रम वाले ले गए, यूरोप में ये बहुत पुरानी परंपरा है, बच्चों को लावारिस छोड़ना, क्यों छोड़ना, तो प् जीवन का चरम तो आनन्द ही है, और वो भी शरीर का आनन्द है, पुगता जीवन तो इसी के लिए मिला है, कि हम शारीरिक आनन्द की प्राप्ती करें, और बच्चे इसमें बाद आए, तो बच्चों को रखना नहीं घर में, तो छोड़ देना, तो वहाँ बच्चे छोड होने की परंपरा है, अब बच्चे छोड़े जाते हैं, तो राजा उनकी व्यवस्था करें, छोड़े हुए बच्चों की, तो राजा कुछ संस्थाएं खड़ी करता है, उन संस्थाओं को कॉन्वेंट कहते हैं, कॉन्वेंट माने लावारिस बच्चों को पालने वाली सं स्थाएं कॉन्वेंट माने अनात बच्चों के स्कूल लावारिस बच्चों के स्कूल तो यूरोप में यह कॉन्वेंट चलते हैं तो यह मैकॉले कह रहा है कि भारत में भी यही चलाएंगे तो कोई सांसत उससे पूछ रहा है कि भारत में कोई अनात होता है उसने का होता तो नहीं है लेकिन हम बनाएंगे होता तो कोई नहीं है क्योंकि भारत में किसी बच्चे के माता पिता भी मर जाएं तो उसके चाचा चाची है ताउ ताई है मामा मामी है मौसा मौसी है बुआ फूपा कोई तो लेगा उसको यूरोप में तो है माता पिता तो भी छोड़ देंगे तो यूरोप में ये जो लावारिस बच्चे हैं इनको पालने के लिए कॉन्वेंट खड़े किये जाते हैं कॉन्वेंट को चलाने वाले जादा तर कृश्यन इंसिट्ट होते है या चर्च होता है राजा चर्च को दान देता है और उस पैसे से ये सब चलते हैं तो सबसे पहला कॉन्वेंट इस मैकॉलेनestyle भारत में खुलवाया कलकत्तौ पूर उस कॉन्वेंट में भेजना आवश्यक है नहीं तो नौकरी जाएगी तो जवरजस्ती भारतवासी जो उनके आँ काम करते थे उन्होंने अपने बच्चे भेजना शुरू किया फिर धीरे धीरे एक कॉन्वेंट से दो हुआ दो से तीन हुए तीन से दस दस से बीस पचास सो अब हजारों हो गए अब भारत में ऐसा कोई गाओं नहीं जहां कॉन्वेंट नहीं तो मैकोले ने एक विश बीज डाल दिया जो अभी वट बरक्ष बनके फैल गया अब तो ऐसे ऐसे कॉन्वेंट स्कूल है इस देश में बजरंग बली कॉन्वेंट स्कूल आपको देखना हो तो मैं दिखा सकता हूँ आप बंबई में हैं ग्रांट रोड के पास है रेलवे स्टेशन से बिलकुल सटा हूँ बजरंग बली कॉन्वेंट स्कूल हाँ और एक कॉन्वेंट स्कूल है संतोशी माता कॉनवेंट इसकूल एक है सरस्वती देवी कॉनवेंट इसकूल एक महावीर स्वामी कॉनवेंट इसकूल खुलाई अभी बैंगलोर में जबरजस्त अब इनको पूछो चलाने वालों को कि बजरंग वली का कॉनवेंट से क्या रिष्गा है या सरस्वती देवी कब कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ने गई थी मूर्खों के मूर्ख इस देश में पैदा हो गई ना तो अंग्रेज हैं ना तो हिंदुस्तानी हैं खिचडी बनके इस समाज में पढ़े हुए ना उसमें से आप चावल निकाल सकते हैं ना मूं की दाल का दाना निकाल सकते हैं ये खिचडी लोगों ने देश का सत्यानाश कर दिया ये सम मैकॉले की संतान है मैकॉले तो छोड़ गया कुछ जब अंग्रेज गए थे ना तो रिकॉर्ड्स बताते हैं कि साड़े तीन सो कॉन्वेंट स्कूल थे पंदर अगस तुनिस सो से तालीस तक अब शायद वो तीस पें तीस हजार हो गए हो तो कोई आश्यर की बात नहीं अब यूरोप में जो कॉन्वेंट स्कूल है वैसी ही सिक्षण यहां हो रहा है यूरोप में क्या होता है न मैंने आप से का कॉन्वेंट माने लावरिस बच्चों के स्कूल तो वहां जो बच्चे पढ़ने आते हैं उनको सिखाया जाता है कि देखो यह जो अध्यापक है वो अध्यापक नहीं है ये फादर है ये मदर है क्योंकि असली का पता नहीं असली का तो कुछ पता नहीं लावरिस है किसका है बाप उसका और कौन है उसकी माँ तो इसकूल में जो पढ़ाने वाले होते हैं न टीचर तो पुरुश है तो फादर माने ओल्ड एज है तो फादर और यंग एज है तो ब्रदर और ओल्ड लेडी है कोई तो मदर और यंग लेडी है तो सिस्टर तो कॉन्वेंट में उनको बुलवाते हैं ये फादर है ये मदर है ये ब्रदर है ये सिस्टर है क्योंकि असली नहीं अब हमने भारतवासियों ने बिना सोचे नकल कर लिया उसका हमारे यहां तो घर में हैं असली और कॉन्वेंट में जा रहा है बच्चा तो वहां होगे नकली और वहां उसको मदर फादर ही बोलना पड़ता है अब भारतिय परंपरा में यह है कि किसी बच्चे की दो माताएं तो हो सकती हैं बाप दो नहीं होते कभी बगवान करश्न की दो माताएं थी एक ने जनम दिया एक ने पाला राम चंदर जी मानते हैं कि मेरी तीन माहें एक ने जनम दिया है बाकी दो प्रेम दे रहें तो माता हैं दो हो सकती हैं तीन हो सकती हैं बाप हमेशा एक ही होता है अब हमारे कॉन्वेंट में पढ़ने वाले नोने हालों के हर एक के दो दो बाप एक तो घर में हैं असली और दूसरे हैं वहां नकली और मैं आपको अंग्रेजी की एक शब्द की व्याख्या करता हूँ अंग्रेजी में एक शब्द होता है जो गाली के रूप में इस्तेमाल किया जाता है बास्टर्ड बास्टर्ड वही होता है जिसके दो बाप होते हैं तो हमने अपने अपने नौने हालों को सबको बास्टर्ड बनाने का दंदा शुरू कर दिया है और बड़े गर्व से कहते हैं मेरा बेटा सेंड मेरी कॉन्वेंट में जाता है जीसस कॉन्वेंट में जाता है फलाने कॉन्वेंट में धिमा के कॉन्वेंट में फिर उन कॉन्वेंटों में बड़ी बड़ी विचित्र विचित्र चीज़ें सिखाई जाती है आजकल सिखाया जाता वेलेंटाइन डे सेलिबरेट करो वेलेंटाइन डे ये वेलेंटाइन का किस्सा क्या है वेलिन्टाइन का किस्सा ये है कि यूरोप में मैंने का ना बच्चों को साथ रखने की परंपरा नहीं है ऐसी ही एक बहुत खराब परंपरा है बिना शादी के साथ रहने की एक शब्द चलता है यूरोप में live in relationship माने शादी तो करनी नहीं है लेकिन साथ में रहना है और ये क्यों ऐसा है इसमें छुटकारा आसान है सवेरे किया शाम को निकल गए कहीं दूसरे के घर में गुज गए फिर तीसरे के फिर चौते के तो जैसे कुटे घूमते रहते न ऐसे लिव इन रिलेशन्शिप माने कुट्ता संस्कृती लेकिन मुझे कई बार लगता है भारतिय कुट्तों से भी ज़्यादा खराब यूरोपियन कुट्ता संस्कृती भारतिय कुट्ते फिर भी थोड़े बफादार है यूरोप वाले तो उतने भी नहीं है तो ये लिव इन रिलेशन्शिप का चक्कर बहुत है और आपको सुनकर आशर होगा कि पहले से और आज तक यूरोप की सत्तर प्रतिशत प्रजा बिना शादी के रहती है बिना शादी के रहती है आप अभी भी जाके देख लो लंदन में पैरिस में कहीं भी अमेरिका में तो ये प्रतिशत 78 प्रतिशत है बिना शादी के रहते हैं अब बिना शादी के रहते हैं तो पत्नियां बदलती हैं माफ करो पत्नी तो हो जी नहीं सकती इस्तरियां बदलती रहती है उनको वो विचित्र विचित्र नामों से संबोधित करते है इंग्लेंड में एक नाम चलता है मिसिस मिसिस लॉयड, मिसिस टोपनो, मिसिस ये, मिसिस वो माने ये उसकी रखेल है जिसके नाम से काई मिसिस माने पत्नी को छोड़ कर कोई भी महिला जिसके साथ आप बिस्तर शेयर करते हैं वो सब मिस्स होती है तो वहाँ तो ये है सारा खेल इस्त्रियां तो शादी के बिना पुरुष तो शादी के बिना तो कभी-कभी बीच बीच में यूरोपियन लोगों को कुछ अच्छे विचार भी आ जाते हैं तो चौथी शताब्दी में आज से लगबग सोले सो साल पहले एक व्यक्ति पैदा हो गए रोम में उनका नाम था वेलेंटाइन वो चर्च के पादरी हो गए उन्होंने भारत का साहित्य कुछ पढ़ा भारतिये साहित्य बहुत जगे फैला है हम सब जानते हैं तो वो पढ़ लिया उनके विचार बदल गए उनका कहना है कि सब को शादी करके ही रहना चाहिए और वो प्रचार करने लगे गाउं गाउं घूमके कि भाई शारीरिक संबंद बनाओ तो पहले शादी करो तो राजा जो था उस समय क्लॉडियस नाम का एक राजा था रोम में वो कहता था आप यह क्या बकवास करते हैं वो कहते थे यह बकवास नहीं है बहुत अच्छी जीवन पद देती है पूरवी भारत में पश्चिम भारत में सब जगे यही चलती है वहां के लोग बहुत अच्छे हैं इस्तरियां बहुत अच्छी है आप भी अगर इसमें आजा ओ तो बहुत अच्छा होगा बीमारीयां कम हो जाएंगी वगएरा वगएरा समाज वेवस्थित हो जाएगा तो वो घूमते थे गाउं-गाउं परचार करते थे भई शादी करो शादी करो और राजा जो होता था वो रोकता था कि शादी क्यों करना हमारी तो परंपरा है बिना शादी के रहना तो राजा और कि वेलेंटाइन का जगड़ा चलता था तो वेलेंटाइन्स आप क्या करते थे कि जो भी शादी करने को तैयार हुआ उसको अपने चर्च में बुलाते थे और उसकी शादी करते थे ये सिलसिला उन्होंने 20-25 साल चलाया अब वो राजा बहुत परिशान हो गया तो एक दिन उसने वेलेंटाइन को थी वो बहुत दुखी हो गए तो उनकी याद में उन्होंने वेलेंटाइन दे मनाना शुरू कर दिया तो ऐसे वेलेंटाइन दे आया अब उनके कॉन्वेंट में वेलेंटाइन दे मनाते हैं अब हमारे भी कॉन्वेंट में चालो हो गया वेलेंटाइन डे, वेलेंटाइन डे यहां तो कोई समस्या नहीं है शादी करके रहने के वहां तो शादियां ही नहीं होती है अब हमारे स्कूलों में वेलेंटाइन डे मनाता है तो बच्चे क्या करते हैं greeting card खरिदते हैं अपनी अम्मा को देते हैं वोड YoWi My Valentine फिर बाप को भी Dzेते वोड Yoamı हाई है इन मूरुखों को पता ही नहीं कि वेलेंटाइं थे कुन इसका मतलब या है अम्मा को पूछ रहे वोड यूवि मैवैलिंटाइन अभी थोड़े दिन पहले बंबई में में एक बुजुर्ग आदमी को मिला जिनकी 75 साल की उम्र है उनके पास 18 ग्रीटिंग कार्ड आए वेलेंटाइन डे पर और सब में एक ही वाग वुड्यू भी मैं वेलेंटाइन 75 साल के बुजुर्ग आदमी से लड़कियां पूछ रहे वुड्यू भी मैं वेलेंटाइन ऐसा अधकच्रापन है ये सब कॉन्वेंट मेंसे हमारे बच्चे सीख सीख के निकल रहे हैं और इन कॉन्वेंट स्कूलों में क्या क्या सब सिखा दिया वो कहता था न मैंकॉले मैं सिख्षा मिले ना मिले संसकार अंग्रेजियत के हम जरूर देंगे तो क्या होगा तो कह रहा है वो कि भारतवासी जितने साल इसमें से पढ़कर निकलेंगे ना तो वह शरीर से दिखने में भारती होंगे आत्मा से अंग्रेज हो जाएंगे फिर यही हमारी मदद करेंगे और भारत को गुलाम बनाई रखने में व्यवस्था करएंगे। हैं तो संसकार देना है उनको अपना तो वह दे रहा है अब वह जो कौनवेंट में वेलेंटाइन डे सिखा देया फिर उन्होंने पता नहीं मदर्स डे ठिखा दिया फादर Jetzt सिखा दिया मदर्स डे पता ह जा होता है यूरोप में यूरोप में एक और बहुत पुरानी परंपरा है प्लैटों के समय से चली आ रही है कि बच्चे जब पैदा हुए ना तो घर में तो रखने नहीं है बाहर छोड़ देने वो नर्स तो मा बनी नहीं तो उसको दूद कैसे आएगा लेकिन अभी आधनिक विग्यान ने ये सिद्ध कर दिया है कि कोई बच्चा लगातार दो तीन दिन तक बिना विवाहित किसी महिला को लगातार इस्तन पान करे तो चौथे पांचवे दिन से दूद आना शुरू हो जाता है तो उनके या नर्सिंग जो होती है वो सिस्टर्स के दौरा होती है या नर्सिस के दौरा होती है मा नहीं करती है लेकिन कभी-कभी साल में कोई एक दिन मनाना हो तो वो Mother's Day मनाते हैं जिस दिन माँ अपने बच्चे को दूद पिलाने के लिए वहाँ जाती है Convent तो उनके यह Mother's Day होता है ऐसे ही उनके यह Father's Day होता है Father's Day का चक्कर क्या है? यूरोप के बच्चे वैसे तो घर में रहते नहीं जो गलती से किसी ने रख लिये तो उनको अपने बाप के साथ खाना खाने का अधिकार नहीं है डाइनिंग टेबल पर अपने बाप के साथ वो नहीं बैठ सकते बाप अपने डाइनिंग टेबल पे खाना खाएगा दोस्तों के साथ जब वो चला जाएगा खाना खाके तो बाद में बच्चे डाइनिंग टेबल पे बैठते हैं लेकिन साल में कोई एक दिन वो fix करते हैं जब बच्चे बाप के साथ गैठे डाइनिंग टेबल पर उस दिन वो Father's Day मनाते हैं अब उनके Mother's Day उनके Father's Day उनके Brothers Day उनके Sisters Day या उनका Valentine Day उसके पीछे कुछ कहानिया है हम बिना सोचे समझें अंधों की तरह से इस पर लग गए हैं क प्लेकार्ड लेके बच्चीयां अपने अपने हाथ में जा रही हैं स्कूल-कॉलेज उनका छोड़वा दिया जाता है और यह सब मुर्ख सरकारी अधिकारी किया करते हैं फिर Father's Day पर निकालते हैंiran फिर में इस पर निकालते हैं तो वो दे गया, अब वो हमारे खून में घुस गया, और इतना घुस गया है, कि कुछ समझ में नहीं आता ये निकले कैसे, कई बार मैं किसी के घर में जाता हूँ, तो पिता जी का नाम है रामदयाल, माता जी का नाम गाहित्री देवी, बेटे का नाम टिंकू, अब मैं पू इंकल, बबली, डबली, क्या है बबली का मतलब, क्या है डबली का मतलब, इस तरह के नाम हमने रखे हुए, गुज गई अंग्रेज ये था हमारे घाज में, हम सब मातर भाशा में हिंदी हैं, और रोज घर में बोलते हैं, ओ राजीव दिक्षित, शी इस माई मिसिस, तो मै की दर्म पद्नी कहते हैं, ओ राजीव दिक्षित, तो मैं पूछता हूं, रियली? क्योंकि यूरोप में मिस्टर का माने पती को छोड़ कर कोई भी पुरुश है, और मिस तो बहुत ही खराब है, मिस है, फ्रेंच शब्द है, मिस का माने एक ऐसी महिला जो जिन्दिकी भर प्रवरती करें, शादी ना कर सकें, वो मिस है, हम बड़े गर्व से लिखतें, मिस फलाना, मिस धिमाका, मिस ये, मिस हो, बिना सोचे समझें, और सबसे खतरनाक शब्द यूरोप में हैं, अंकल, सबसे खतरनाक है, क्योंकि जिसके बारे में आपको कुछ बताना ही नहीं हो उसको अंकल बोल दो, जिसके बारे में नहीं बताना हो, उसको आंटी बोल दो, हमारे अंकल आंटी कैसे हो सकते हैं, या तो चाचा होंगे, या तो काका होंगे, या तो मामा होंगे, या तो मौसा होंगे, या तो ताउ होंगे, सब कुछ हमारे या निश्चित है, अंकल तो बहुत ही अनिश्चित शब्द है आंटी तो और भी मैं को ले छोड़ गया तो हमने अपने बच्चों से मम्मी बोल डैडी बोल ये बुलवाना शुरू कर दिया मम्मी का मतलब है मरा हुआ और डैडी मरे हुए जैसा और बड़े शौक से बुलवाते मम्मी बोल डैडी बोल अब यूरोप में जो भूशा थी ना वो हमारे कॉन्वेंट में घुज गई यूरोप में क्या टाई लगाना है सूट पहनना क्योंकि ठंड बहुत है हमने यहां पचास डिगरी तेंपरेचर वाले अजमेर में भी टाई लगवा दिया सबको इतनी भेंकर गर्मी है अंदर से पसीना पसीना हो रहा है और कभी कभी तो रोज में ये द्रश्य देखता हूँ एक दूले राजा जून की गर्मी में शादी करने जा रहा है थ्रीपी सूट और टाई लगा के घोड़े पे चड़के बैठे हुआ है उनको पूछो भाई तुमको सुपर इडियट बनने क यही दिन मिला है कहता है राजी भाई एक दिन तो कर लेने दो तुमको यही दिन मिला है अपनी शादी का ऐसे हमारी भाशा बदल दिया भूशा बदल गया भोजन बदल गया कॉन्वेंट स्कूलों से बच्चे सीख रहे हैं पीजा खाओ बर्गर खाओ हॉट डॉग खाओ कोल डोग खाओ चाओ मीन खाओ नूडल्स खाओ तो उनका भोजन उनकी भाशा उनकी भूशा उनका भजन रॉक म्यूजिक पॉप म्यूजिक सब कुछ घुज़े अब ये कर दिया सब बंटा था अब ना तो हम भारती रह पाए ना अंग्रेज बन पाए अगर कोई सब्वित का खिचड़ी बन जाए उसका भविश्य बहुत खराब होता है मुझे कई बार ऐसा लगता है कि या तो हम भारतवासी पूरी ताकत लगा के अपने को अंग्रेज बना लें नहीं तो पूरी इमांदारी से भारतिये हो जाए यह अधकच्रे ना रहें पीचों कि इस बिल्कुलों में किताबं पढ़ाई जाती हैं जिन में बिलकूल। स्पष्ट बच्चों को सुनाया जा रहा है लुटेरा, हमारे भारत में एक जाती है जुसको जाट कहते हैं, जाटों के बारे में अंग्रेज ये कहा करते थे कि इनकी ताकत बहुत है, इसलिए उन्होंसे जाट रेजिमेंट बनाया, आपको मालूम है जाट रेजिमेंट, ऐसे ही जाटों के पैरेलल, महराष्ट में है मर जाठा वो भी एक तरह से जाटी हैं, तो मराठा रेजीमेंट बनाया, जाठ रेजीमेंट बनाया, क्योंकि इन में ताकत बहुत है, इनका जो DNA है बहुत इस्पेशल किसम का है, लड़ना, लड़ाना, मारना, मरना, उनको इसमें मजा आता है, कभी भी अपनी जान की परवाह नहीं करेंगे, हाँ, किसी के लिए भी जान दे देंगे, ऐसे लोग, तो जाटों को अंग्रेजों ने लिखमारा और कॉन्वेंट स्कूलों में पढ़ाया जा रहा है, अंग्रेजों के जर खरीद गुलाम, अब ये बच्चे बार बार पढ़ रहे हैं, रोज रोज पढ़ रहे हैं, तो थोड़े दिन में मानी लेंगे कि हाँ, वगत सिंग तो आतंकवादी था, उदम सिंग भी आतंकवादी था, क्योंकि एक जूट को आप बार बार कहो, बार बार कहो, तो दस बीस साल में सत्य तो होई जाएगा, एक अंकॉन्वेंट स्कूल की हिस्ट्री की कित किताब में पढ़के आया, और वो किताब मेंने समाल के रखी हुई है, जहांसी कि रानी लक्ष्मी भाई ने भारत की आजादी के लिए कुछ नहीं किया, और उसका जीवन चरित्र लिखा गया है, कि वो एक अंग्रेज अधिकारी जौन लेक के प्रेम और मोहबत में ही फस सिलेवस को भारत सरकार में सारे देश का सिलेवस बना दिया है, पूरे देश का, अब संसद में भले ही कितना हंगामा हो, लेकिन सरकार कहती है, जी सत्य तो यही है, क्योंकि अंग्रेज उनने लिखा है, और हमारे प्रधान मंतरी भी कहते है, सच्य सत्यवादी तो अंग्र तो हम सब सोचें कि इस सिक्षा का क्या करें जो यूरोप से आई है और हमारे देश में जड़ जमा के बैठ गई है मुझे बहुत कष्ट होता है आपको ये बताते हुए कि भारत में जो कॉन्वेंट इस्कूल चल रहे है आप जानते हैं इनके पास सबसे ज़्यादा भूमी है भारत देश की मैंने संसद में एक प्रश्ण करवाया था आप यहां बैठे हैं मेरे एक दोस्त हैं अखलेश कुमार करके गोरखपूर से और उसके पास के छितर से संसद हैं मैंने का जरा ये पूछ तो लो कि भारत में सरकार के बाद किसके पास सबसे ज़्यादा जमीन है तो उत्तर आया कि सरकार के बाद सबसे ज़्यादा जमीन चर्च और उनके कॉन्वेंट स्कूलों के पास है रेलवे से भी ज़्यादा जमीन इनके पास है और हजारों हेक्टेयर जमीन एक एक रुपए के लीज पर दी गई हजारों हेक्टेयर एक रुपए का लीज दो रुपए का लीज म 2006 तक ये अबाद गती से चालू है हमारी ही जमीन है हमारा ही पानी है हमारे ही संसादन है पहले में क्या सोचता था कि इन कॉन्वेंट स्कूलों में डोनेशन बहुत देती होगी सरकार लेकिन संसद में एक जब सवाल करवाया तो पता चला कि सरकार का डोनेशन तो 10 प्रतिशत ही है बाकी समाज का डोनेशन अकेले में बुंबई का आंकड़ा आपको दे रहा हूँ बंबई का बंबई में जितने कॉन्वेंट स्कूल चलते हैं उसमें 92% हिंदू समाज के लड़के-लड़कियां पढ़ते 92% 0.5% क्रिश्चियन समाज के है और बकाया में मुसल्मान है ये है इस्थती तो 92% विद्यार्थी हिंदू समाज के जो पढ़ते हैं बंबई में कॉन्वेंट स्कूलों में वो सब विद्यार्थी के माबाप एक साल की फीस के रूप में 18,000 करोड रुपए देते हैं आप सोचते हैं ये रकम कितनी बड़ी है राजिस्थान सरकार के बजट का लगभग आधा बंबई सिर्फ बंबई के कॉन्वेंट फिर कलकत्ता के कॉन्वेंट मद्रास के कॉन्वेंट हैदराबाद के कॉन्वेंट दिल्ली के इन सब को मैंने जोड़ना शुरू किया फिर B-class cities के कॉन्वेंट जैसे अजमेर है जैपूर है ऐसे शहर फिर C-class कुल कॉन्वेंट स्कूलों में साल का भारतिय समाज के द्वारा एक लाख करोड रुपई से जादा का डोनेशन और फीस दी जा रही है हमसे पैसा ले रहे हैं और हमारे ही बच्चों का दिमाग गुमा रहे हैं और ऐसे ऐसे दिमाग गुमाए जाते हैं एक कॉन्वेंट स्कूल के खिलाफ मैंने मुकदमा दाखिल किया हुआ है गुजरा धाई कोर्ट में मामला क्या था छोटे छोटे बच्चे वहाँ पढ़ने को आते हैं तो उन बच्चों को लेने के लिए बस जाती है तो ड्राइवर को कहा जाता है कि जान बूच के बस बंद कर देना तो कभी भी वह ड्राइवर बस बंद कर देता है फिर बच्चों को कहता देखो बस खराब हो गई तुमारे भगवान का नाम लो तो बच्चे का नाम लेते हैं हनुमान जी का राम का बस चालू नहीं होती फिर वो कहता देखो तुमारे भगवान तो कमजोर हैं ये तो चालू नहीं हो रही अब इसा मसी का नाम लो जैसे ही बच्चे इसा मसी का नाम लेते हैं वो तुरंत स्टार्ट कर देता है तो तीन-तीन साल के बच्चों के दिमाग में आ जाता है अरे इसा मसी तो बहुत ताकतवर है फिर वो बच्चे आके अपने घर में मम्मी पपा को बोलते हैं अरे देखो हमारी बस खराब हो गई थी हमने इसा मसी का नाम लिया वो चालू हो गई ये मैंने एक घर में एक बच्चे के मूँ से सुना उस दिन मेरी आत्मा हिल गई मैंने का ये हो क्या रहा है आज मैं आपके यहां आने से पहले शाहपुरा एक छोटे से नगर में था तो वहाँ पर रामसनेही संप्रदाए के एक बड़े संथ है उन्होंने तो कहा कि इतना ही नहीं होता कॉन्वेंट स्कूल में आगे भी होता है बच्चे जो छोटे छोटे होते ना जिनके मन भोले बाले हैं उनको एक खेल खिलाया जाता है कि उनके राम और क्रश्न है ना उनकी मूर्तियां बनाई जाती हैं मैटल्स की और बच्चों को दिया जाता है फिर वो कहते हैं कि सुमिंग पूल में इनको तैराओ तो बच्चे उनको डाल देते हैं वो सब डूब जाती है क्योंकि मैटल्स की तो कहते हैं देखो तुमारे भगवान डूब गए फिर उन्हीं छोटे छोटे बच्चों को काश्ट की मूर्तियां दी जाती है लकडी की ईसा मसी की कहते हैं तैर आओ तो वो तैर ने लगती है तो बच्चों को कहते हैं देखो ईसा मसी इतने ताकतवर हैं कि वो तैर सकते हैं रामकृष्ण तो डूब गए तो तुमको भी तो लोकमाने तिलकी इस बात को फिर याद करें दुश्मन हमसे ताकतवर है बहिशकार करो और असहयोग करो बाद में गांदी जी ने उसको और तेज से कहा हम इन कॉन्वेंटि स्कूलों को और इस एजुकेशन को हटाना चाहते हैं इसके लिए असहयोग करो और बहिशकार करो मतलब मैंने आपसे कहा कि इन बानवे प्रतिशत विद्ध्यार्थी हमारे हैं जो वहां पढ़ने जा रहे हैं इनको रोको और हम इसको अपने घर से शुरू करें कि हम हमारे घर के किसी बच्चे को कॉन्वेंट में नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि हम उसको बास्टर्ड नहीं बनाएंगे वो इंजिनियर बने न बने डॉक्टर बने न बने कम से कम बास्टर्ड तो न बने इतना अपमान तो न करें हम अपने पिता का तो हम नहीं बेजेंगे हमारे बच्चों तो फिर कहां बेजेंगे जो हमारे स्कूल चलते हैं उनमें बेजेंगे फिर आप कहेंगे उनमें सुख सुविधाएं कम है बढ़ जाएंगी जब धनका प्रवाह कॉन्वेंट स्कूलों से भारतिय स्कूलों की तरफ होगा तो सुविदाएं भी बढ़ जाएंगे आप सोचो 18,000 करोड रुपया बंबई के कुछ कॉन्वेंट स्कूल को हर साल मिलता है इतना ही रुपया आरिस समाज के गुर्कुलों को मिल जाए या सनातन समाज के लोगों को मिल जाए या किसी और संस्थाओं को मिल जाए जो भारतियता आधारित गूर्कुल चलाते है तो वो सुख सुविदाओं वाले हो जाएंगे वो तो धन के प्रवाह को बदलने की जरूरत है अभी धन का प्रवाह कॉन्वेंट स्कूलों की तरफ है तो सुख सुविदाओं वहाँ जादा है हमारे स्कूल पानी से प्यासे है बैठने को जमीन पे टाट पटी नहीं है स्कूल में पढ़ाने के लिए ब्लैक बोर्ड नहीं है सामान ने जरूरतों की चीज़ें जैसे संडास घर होना चाहिए वो भी नहीं है तो ये इसलिए कि धन की कमी है धन का प्रवाह उस तरफ है इसको मोड़ दो तो समाज में एक बहस चले इस पर कि ये कॉन्वेंट स्कूल आए कहां से हैं उनके यहां सिक्षा की क्या इस्तिती रही है तो शायद इसमें से एक समझ बने और ये समझ हिंदुस्तान में अगले दो तीन वर्षों में कोई अभियान का सुरूप ले और ये अभियान हिंदुस्तान के इस विश भीज को उखाड़ कर फेंग दे ऐसी भावना मेरे मन में है मैंने इसके लिए एक और प्रयाश शुरू किया है बहुत लोग जब कहते हैं कि राजी भाई विकल्प दो तो हमने खुद अपने इस आज़ादी वचाव आंदुलन की तरफ से छे गुरुकुल बनाना शुरू किया और वो लगबग एक साल में शुरू हो जाए उन सभी गुरुकुलों को वैसे ही पढ़वाना है जैसे कभी 200 साल पहले था वही 18 विशय हमने चुने हैं जो 200 साल पहले पढ़ाई जाए और हमारे गुरुकुलों की ये माननिता रही है कि सिक्षा और विद्या सब के लिए किसी एक के लिए नहीं पैसा है या नहीं ये महत्तु का नहीं है सिक्षा और विद्या हरेक के लिए वो जाती का है धर्म का इससे मतलब नहीं हमारे गुरुकुलों में सभी तरह के विद्यारत आप तो जानते हैं कि भारतिये शास्त्र कहते हैं कि सिक्षा विद्या और नियाए यह संकल्प से हम शुरू कर रहे हैं फिर यह चलेंगे कैसे इनको चलाने के लिए विद्यार्थियों को हर दिन दो घंटे श्रम दान करना पड़ेगा या तो दो घंटे वो चर्खा चलाएं या तो दो घंटे खेत में काम करें या तो दो दस्तुएं विकेंगी उससे आमंदनी होगी और गुर्कुल उससे चलेंगे फीस किसी को नहीं देनी पड़े और हमारा यह मानना है कि जो विद्यारती 14 साल पढ़कर निकल गया कम से कम हरेक के पास धाई से तीन लाक रुपए होगा जो उसके अपने श्रम की कमाई होगी उस डिगरी उची नहीं होती कभी भी अंग्रेजों ने हमको उल्टा फसा दिया ग्यान आधारित हिंदुस्तान को डिगरी में फसा दिया अब हम किसी की भी परिक्षा लेते हैं तो भई तुमारे पस डिगरी क्या है डिगरी कोई महत्तुकी नहीं होती है चरक रिशी की क्या थी सुष्रुत रुशी की क्या डिग्री थी सांख्य धर्शन की जिन्होंने पूरे दुनिया को बता दिया उनकी क्या डिग्रियां थी खगोल शास्त्र में इतने बड़े-बड़े रिसर्च हो गये आज दुनिया कहती है कि प्लूटो ग्रहे नहीं है हिंदुस्तानियों ने तो चौदवी शताबदी में कह दिया था कि प्लूटो ग्रहने अब दुनिया मानती है कि प्लूटो ग्रहने सूरी की दूरी प्रत्वी से कितनी है ये आज बोलते है नौवी शताब्दी में तो हिंदुस्तानियों को मालूम था कि सूर्य और प्रत्वी की दूरी कितने है तो ये जितनी महान बातें करने वाले लोग इनके पास किसी के पास डिगरी नहीं थी ग्यान था ग्यान उचा होता है डिगरी नहीं होती है तो हम वही ग्यान आधारित, सिक्षा और विद्या लाना चाहते हैं अभी शुरू में हम शायद माइनॉरिटी में होंगे लेकिन हर माइनॉरिटी समय में मैजॉरिटी हो जाती है कौन जाने कल को ये अभियान चल पड़ा तो बहुत बड़ा हो जाएगा शुरुआत तो एक दो से ही होती है बड़ा होते होते तो बहुत बड़ा सागर बन जाता है बगत सिंग तो अकेला था, फांसी पे गया उसके साथ सुगदेव, राजगुरू अकेले थे सबसे पहले तो मंगल पांडे अकेला था भी लगे हैं और आप मेंसे जो आरे समाजी हैं उनके लिए तो ये बहुत आसान है मैंने एक पाठिकरम तयार किया है आरे समाज के जितने गुरुकुल भारत में चलते हैं उनको हम वो दे सकते हैं हमारा उस पर कोई कॉपी राइट नहीं है सब को कॉपी करने का कम्प्लीट राइट है क्योंकि हम मानते नहीं कि ग्यान पर किसी का विशेश अधिकार है ग्यान तो सब के लिए है मैंने कहीं से लिए आपको दिया आप किसी और को दे दीजे तो आरे समाज के सभी गुरुकुलों को मैं दे सकता हूँ और दूसरे गुरुकुलों को दे सकता हूँ वहाँ भी ये साथ साथ शुरू हो जाए हम प्रयास करें आप भी करें तो हो सकता है तीन चार साल में इस देश की सिक्षा का ढाचा और दिशा दोनों बदल जाए ऐसे अभिष्ट की कामना करके आपके पास आया आपने बड़े द्यान शानते से सुना आपका आभारी हूँ इन बातों को किसी और को भी सुनाएंगे तो और आभारी रहूँगा कुछ बातें ऐसी मैंने कही हूँ जो आपको अच्छी ना लगी हो तो उनको यहीं चोड़कर जाएए उसके लिए माफी चाहता हूँ धन्यवाई दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें